चाहते थे कि मैं डॉक्टर बनूँ और इंटर्मीडियेट के दौरान मुझे समझ मैं कि ये मेरी दुनिया नहीं है मेरी दुनिया कहीं और है क्योंकि मैड़क नहीं काट पाएंगे इसलिए हाँ उसी उनिवस्टी में फिराग गोरकपुरी हरिवन चराय बच्चन महादेवी बड़ी लगशी बड़े लोग बड़ी लगशी नाम सुरकांत्रिपाथी निराला जिसके सीनेट हॉल में कभी आकर के फैज हमत फैज ने नजमे पढ़ी हो जो भी मिलता है उसी को देखने लगता हूं मैं क्या करूं मजबूरियां हैं गाओं से आया हूं मैं और मैं तेरे रंपरा रही है लाल किले का जो मुशारा होता था उसमें देश के प्रधान मंत्री देश के रास्तरपती बैठके सुना करते था आज तो हालत है कि आप चार बंक्ती पढ़ दो तो आपके खिलाप ले करके फायार खड़े हैं लोग लेकिन भाजपा के पास ऐसा कौन सा चे तो यह जो है ना आप लिकते बढ़ी आउ है जो भी बूलओ आप लिकते बहुत बढ़ी आऊ कई एंकर तो ऐसे बीतमें देख करता तो कि आपने उनके पारिवारिक किसी बुजरुक सदस्ट के बारे में ऐसी बात बोल ड़ा मतब बड़ा वनardon क्या ही की बोले हम बोले अधिक्ष नद्दा जी ने कहा था और वाटसप पर ये मैसेज बहुत सर्कुलेट किया गया था कि मोदी जी के एक फोन कॉल ने यूक्रेन का युद्ध रुकवा दिया यूक्रेन और रसिया का आपको तक भी पहुंचा ही उटा पक्का पहुंचा होगा अधा फ्रेंड एक चीज पूछा चाहता हो मालोग मुझे तो कुछ भी नहीं पता क्या होता राजयोसभा के अंदर जब आप जाते हैं कि हर इंसान को एक टाइम दिया जाता है कैसा हो ता यूज बिल्कुल नहीं इस मुखालते में बिल्कुल मत रही है तो दिलिया बड़ी प्रताबगड की गलियों से राजयसभा के गलियारे तक का सफर कैसा रहा उसमें बीच में बहुत सारे नजमें आई बहुत सारे वाक्य हुए होंगे इन सब का कॉन्वसेशन चलेगा आज हमारे साथ बहुत सब आभी पॉड़कास में इम्रान प्रताबगडी साहब है बहुत सारे लोग बहुत सारी प्लानिंग करते हैं प्लानिंग करके एक एक कदम आगे बढ़ाते हैं मेरी जिन्दगी में सब कुछ बेतर्तीब सा था वालिद साहब चाहते थे कि मैं डॉक्तर बनूँ और इंटर्मीडियेट के दौरान मुझे समझ मैं कि यह मेरी दुनिय दुनिया कहीं और है क्योंकि मैं अधक नहीं काट पाएंगे इसलिए हां मतलब एक अंदर से लगा कि मुझे शायरी पसंद है मैं मुझारों में कभी समेलनों में जाता था सुनने के लिए तो लगता था कि नहीं यह अपनी दुनिया है और वह दौर वह था कि जब शायरी और कविता करने वाले इंसान को समाज में माना जाता था कि मतलब यह तो गया हांत से लड़का हांत से निकल गया तो वह पैसे नहीं थे तो हर माबाप सोचता है कि उसका बेटा जो है वह इस्टेबलिश हो जिन्दगी में काम्याब हो तो उन्हें लगता था कि नहीं यह का रिवार में बड़ा था तो पिता जो है गाउं में आज भी बड़े बेटे को सोचते हैं कि हमारे आसपास रहे तो ज्यादा अच्छा है इलहाबाद वहां से 70 किलो मेटर दूर है पहली बार शेहर बाहर निकल के आया तो वह बहुत बड़ा टनिंग पॉइंट और फिर वहां सब्सक्राइब करता था और बच्छों का भी एक जो मतलब साथ मिला साथ के पढ़ने वाले लड़कों का लड़कियों का वह बहुत खुबसूरत था उनमें लिट्रेचर था और चुकि उसी उनिवर्स्टी में फिराग गोरगपुरी, हरिवन श्राय बच्चन, महादेवी वर्मा, बढ़ बड़ लगेसी बड़े लोग बढ़ बड़ा नाम सुरिकांत्रि पाथी निराला जिसके सीनेट हॉल में कभी आकर के फैज अहमत फैज ने नजमे पढ़ी हो तो वो सब भथ लुभाता था वह जो बरगद का एक पेड़ है जो सिम्बल है उस यूनिवर्स् लिट्रेचर का एस्टुएंट हूँ अच्छा वाँ तो मैंने पोस्ट के उशन हिंदी लिट्रेचर से किया परासना तक तो उस दौरान में हिंदी में कविताय लिखने लगा और हिंदी कविसमेलन के मन्चों पे सक्री हो गया देश के जितने बड़े नाम है सब के साथ कवि विश्वास और ये सब सारे लोग कविसमेलनों में बड़े नाम थे उनके साथ कविसमेलनों में जाता था फिर वहां की दुनिया में ठिक ठक नाम अपना भी बना लिया थोड़े पैसे आने लगे तो परिवार को लगा कि नहीं ठीक है अपनी मर्जी का कर रहा है तो कर रह लास्ट कब गएदे आप अलाबाद यूनिवस्टी में 2008 में मैंने पास आउट किया उसके बाद कभी ऐसा जाने का मौका मिला नहीं जाना तो रहा फूब जाना रहा मैंने जनरलिजम का डिप्लोमा किया वहां से वापस से और उसके बाद जो है लगाओ तो इसे पॉलिटि गडिशा सब्सक्राइच करें तो उसक क elegir तो की दर्जा में डिटा आ이슬 करेंगी दोॉटिवका pleased shop to बहुत उसको ज्या काम थादी बुथान कारिकरम से मैं व्यूआ वह बहूत शुरूआती दिनों से जुड़ा हूँ जुड़ा हूँ को अब तक दोसे ज्या-दिडा भरक है एकषििन नियादो जी है वह उसको फिलीद करते हैं तो वह सारी गनियां Cela नाम बदल गया लेकिन शेहर का आपके त 누ाम अलावाद है प्रयाग्राज nessamoles शेहर का नाम वह भी सरकार को यह चुभा लेकिन वेकिन इलाबाद में पला बढ़ा, इलाबाद की गलियों में जिसने सांस ली है, उसके लिए वो प्रियाग राज इलाबाद रहेगा हमेशा, इसमें कोई दोरा निक्ता ही बात है आपने इस कॉनवसेशन के स्टार्ट में एक बात बुली कि हमेशा लोग सोचते हैं उस जमाने में पोईट्री या शायर होना कोई बहुत फीजिबल ऑप्शन नहीं था करियर के लिए, क्या वो चीज बदली है अब हम दो हजार तेरा आते आते बदला, जब सोशल मीडिया हम मुबाइल हमारे हाथ में आये तो वो चीजें बदली, शुरू में पैसे नहीं थे, दो हजार रुपए भी, एक हजार रुपए भी, मुझे आदे मैंने पहला कवी सम्मेलन पढ़ा तो मुझे सो रुपए मान दे या मिला था, लेकिन बाद में खूब पैसे आते गए, वो नुमाईश के प्रगाम जोग, एक परंपरा है देश में, हिंदी पट्टी में खास तो वहाँ पैसे थे, लेकिन मुझायरों में बहुत कम पैसे थे, लेकिन दुर्दशा होई या, मानो नहीं, उसकी बनिस्बद बहुत कम पैसे थे, जहां आप वॉली बुट से बुला कर किसी एक सिंगर को या किसी एक नित्यांगना को आप 15-10 लाक रुपए दे रहे हैं, वहीं कवी सम्मेलन का 10 कवियों का बजट भी आप 2 लाक रुपए रख रहे हो, तो आप अंदाज लगा सकते हैं, अंतर कितना था, जबकि आप देखें, तो इंटर्टेन्मेंट कई लेकिन हम लोग के आने के बाद वह बढ़ा, ठीक ठाक बढ़ा, ठीक ठाक पैसे मिलने लगे, जिन्दगी थोड़ी अच्छी हो गई, बाकी शायरों के लिए भी अच्छा हुआ के हम लोग थोड़ा ग्लेमर लेकिया हैं मुशायरों में, तो उसका बेनेफिट सब को मिला, और सब थोड़ी थोड़ी दुआएं, बट एक कम्लेन मेरी हर सरकार से है, मतलब वो कॉंग्रेस हो ये बीजेपी हो, ये कल्चर गोना बहुत साथा बढ़ावा नहीं मिलता है, हम ये बाकी चीजों में इतने फस जाते हैं, जो की जरूरी है, I'm not saying कि वो जरूरी नहीं है, लेकिन ये भी कहीं नहीं हमारा कल्चर भारते कल्चर है, ये सरकार के साथ साथ हमें समाज को भी थोड़ा सा इस चीज के लिए जाबरूप करना पड़ेगा, और जो समाज, जो सरकार, अपने कवीयों, शायरों, साहित्यकारों, कलमकारों और अलग-अलग विधाओं से होना चाहिए, और मुझे आद है कि अखिलेश यादों ने 2016 में मुझे उनकी सरकार ने मुझे यश्भारती एवाड दिया, मैं यंग्यस था, 29 साल की अमरों में मुझे यश्भारती एवाड मिला, इस्टेट का लिट्रेशर का सबसे बड़ा एवाड बाना जाता है, अलग सरकार ने उबन कर दिया, तो मुझे कभी कि भी लगता है कि हमारे पास बहुत सारे ऐसे कामों के लिए सरकारों के पास पैसा है, समाज पे कोई गहरा असर ने डालते हैं, लेकिन उसी समाज का एक साहित्यकार या कलमकार या किसी भी विधा से जुड़ा हुआ आर्टिस्ट जो समाज पे गहरा असर डालता है, समाज का आइना होता है, उसको देना होता है जब चार पैसा, तो सरकार के पास सौ तरह के बहाने हैं और बजट की कमी हैं, कुझे लगता है ये मिजाज बदलना चाहिए, अकसर लोग शायरों से कवियों से बहुत डरते हैं, और अगर व जोईन करने वाले थे, ये भी बात चल रही थी, ये सब बाते हैं, बातों का क्या, मैं राजली थी जोईन नहीं करना चाहता था, ये भी एक बात, अच्छा, दरसल है क्या कि हम जब कवी सम्मेलन हों बैटते थे तो बात बड़ी हम कवी लोग, अकसर बहुत सारे कवी सीज को अधित करते थे कवी और शायर समाज का आइना है, और कोई नेता अगर राद भर कवी सम्मेलन मुशारा सुनते हुए बैठा रह गया, तो उसके मजे भी खूब लेते थे, उसके कटाक्ष भी करते थे, टिपड़ियां भी करते थे और पहले के नेता सुनते भी तो पहले अपनी आलोचना सुनना बंद कर दिया सरकारों, ये किसी भी स्वस्त समाज के लिए अच्छा ने, ये स्वस्त लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं, फिर यश्वारती मिलने के बाद बहुत सारे लोगों को लगा कि मैं समाजवादी में जाऊंगा, क्योंकि उन्हीं ने दि ये दुनिया अपनी दुनिया नहीं है, फिर 2018 में रहुल गांदी जी से मुलाकात हुई, तो दो चार पांच मुलाकातों के बाद मुझे समझ आया कि नहीं, वो अच्छे इंसान है, और उन्होंने बातों बातों में कहा कि मैं अच्छे लोगों की जरूत है, आईए पॉलि क्या देखते हैं, मतलब minority किस तरीके की problem में है, और वो एक common man के perspective से, प्लस अब आप एक राजनेता हैं उसके perspective से, दोनों नज़रीव देखते हैं इसाई है, उसमें सरदार भाई है, सिख भाई है, उसमें पारसी है, बहुत है, जैन है और मुसल्मान है, लेकिन बीजेपी ने एक narrative बनाया कि नहीं नहीं, सिर्फ मुसल्मान है, minority appeasement, minority appeasement अगर कोई सरकार आपके शब्दों में कर रही है, तो फिर तो वो जैनियों को भी बहुत कुछ दे रही है, फिर वो बॉद्धों को भी बहुत कुछ दे रही है, वो सरदारों को भी बहुत कुछ दे रही है, लेकिन बीजेपी जो है, दरसल बीजेपी पूरी राजनीती है, उसका जो भाउनात्मक राजनीती है, उसके निशाने पर मुसल्मान नहीं हो, त फिर आप किसी भाजपा के भी पढ़े लिखे नेता से बात करेंगे और उससे कहेंगे कि भाई चार पांच प्रमों काम गिना दो जिससे इस देश की आम जनता के जन जीवन पर असर पड़ा हो तो बड़ा मुश्किल होगा उनके लिए गिना पाना आप मुसल्मान और दो चा करनाटक में चुनावी टाइम में उनका विधाय कहता है कि क्रिशन्स के हाँ तोड़ देंगे हम और इधर बढ़ेंगे तो तो यह जो राजनीती है भाजपा की वो दरसल इस देश की माइनॉर्टी के लिए खतरनाक है और वो उनको हमेशा वो ग्राउंड पे अपने वरकर को मनबढ कर देते हैं जो उनके आनुशांगिक संगठने में बड़ा हिंदी का शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं जो आनुशांगिक संगठने उनको मनबढ कर देते हैं और जब वो मुसल्मानों को या क्रिश्यंस को या जैनियों को बौध्धों को सिखों के खलाफ कैंपें आप इस तरह के तमाम जो सोशल मीडिया एकाउंट है आप उसमें देखेंगे तो उसमें लिखा रहता है कि प्राउडली फॉलोड बाई प्रामिनिस्टर तो ये चीजे मनबढ करती हैं समाज के तपके को मुझे लगता है कि अगर आप सब का साथ सब का विकास का नारा लगा कुछ ऐसा जो मतलब कभी ऐसे पुब्लिश ने किया हो वाट ने मैं बड़ा बिबाक शायर रहा हूं और बिबाकी ही मेरी पहचान है तो मैं हमेशा ये सोचता रहा हूं कि मैं वही लिखूंगा जो मैं पढ़ सकूंगा चुपा के कुछ नहीं रखूंगा उसमें बहुत सा हर्ज नहीं होना चाहिए तो मेरी शायरी अगर थोड़ी करवी भी रही हो तो मैंने सरकार को आइना दिखाया तो उस आइना दिखाने में बहुत सारे लोगों को बुरा भी लगता है नाराज भी होते हैं प्रेम भी किया जाता है कि नहीं आप तो पर्टिकुलर सक्ता विर को तो और बहुत प्रेम को और भी हुआ हो कमीडिय कर रहOW हो वो वो खासी वंगने में कोई बाग कर रहा हो उसका काम ही है सत्ता के ख us patients को आइना दिखाना और सत्ता को भी चाहिए कि इनहें बरदाश्त करिए अगर आप नहीं बरदाश्त करते हैं तो इसका मतलब आप लो अच्छा परिवर्तर नहीं दिख रहा है, चीजें, माहौल, आप पत्रकार हैं, आपके लिए ये बात कहना बहुत मुश्किल होगा, लेकिन ये सच है कितने इस देश के पत्रकार हैं, जो सची ग्राउन की रिपोर्टिंग करने की वज़ा से जिन्होंने मुकदमे धेले जो जेल गए, आप देखें, मिर्जापुर की उखटना याद हो कि मिड़े मील के खिलाफ एक लोकल पत्रकार ने जिले में रिपोर्टिंग करता था, खबर दिखा जी जेल गया, और बाद में बचारे की कैंसर से मौत होगी, सरकार ने कोई मदद नहीं की, आपको याद होगा गुलाबो देवी जी से एक प्रशन पूछ लिया, भी रिसेंट कुछ महीने पहले उत्रप्रदेश की कैबिनेट फिनिस्टर हैं, उनसे एक पत्रकार ने, जो मतलब मैं ये कहूं कि विचारा गमचा वमचा भी उसने उसी रंग का डाल रखा था, जिसको सरकार पसंद करती है, लेकिन उसके सवाल सरकार को पसंद नहीं थे, तो उसको जेल भेज दिया गया, तो ये जो आप एक मेसेजिंग करते हैं, कितने पत्रकार हैं जो एक वक्त में बड़े पत्रकार माने जाते थे, आज अपने घरों के यूटूब चैनल चला रहे हैं, क्यों चला रहे हैं, इसलिए क्योंकि सरकारें अपने खिलाफ उटने वाली आवाजों को फसंद नहीं करती, तो मेरा मानना है कि हमने, मैं कॉंग्रेस में हूँ, 2019 से राजनीती में हूँ, लेकिन अगर मैं उससे पूर्व में भी जाओं, तो कम से कम कॉंग्रेस ने अपने विरोध में या अप अपनी अलोशना करने वालों को भी बरदाश्ट किया, और ये एक सुस्त लोकतंदर की जरूरत है, वो कल को हम आएंगे, तो हमारे उपर भी ये बात लागू होगी, कल को आने वाला कोई और भी आए तो उस पर भी ये बात लागू होनी चाहिए, और समाज की जिम्मेदार का बहुत सालों तक राज था, साशन था, और उसके बाद लोगों ने बीजेवी को चूज किया, अब आप बोल रहे हैं, कई और भी बोलते होंगे, कई खुश भी हैं, कई नाखुश हैं, जो नाखुश हैं, उनको कैसे लगता कि कॉंग्रेस सॉलूशन है, देखिए, कॉं हिमाचल, अभी कुछ दिनों पहले हिमाचल का रिजल था, हमने वहां महबत की दुकान खोली, फिर हम करनाटक में हमने एक अच्छा सा शोरूम खोला है, आगे मध्यपरदेश है, वहां अच्छा शोरूम खोलेगा, 36 गड़ है, वहां हमारा शोरूम चल रहा है, उसका हम र राजस्तान रुनुवल कराएंगे, और फिर आए महारास्टा आप आएंगे, तो महारास्टा में तो बुरी तरह से सूपड़ा साथ होगा, तो मैं बतलब बहुत राजनेतिक भाशा में बात नहीं कर रहा हूं क्योंकि ये इंटर्व्यू उस तरह का नहीं है, लेकिन ये स और लोगों से मिले, लोगों को गले लगाया, तो लोगों लगा कि नहीं यार ये राहूल, वो राहूल तो नहीं है जिसके बारे में सोशल मीडिया पे, डेली वाटस अप पे ग्यान आता है, डेली एक दस, बीस लाइन का, पचीस लाइन का एक आर्टिकल आता है, कि परेदेश के एक एक व्यक्ति तक पहुंची तो उन्हों ने देखा कि निया रहुल गांधी तो बहुत अलग व्यक्ति है रहुल गांधी तो बहुत सामान्य बहुत साधा सा जिसके बारे में प्रधान मंत्री जी ग्री मंत्री जी कहते थे कि वो तो शहजादा है तो याद होगा आपको लेकिन लोगों ने देखा कि यार वही राजकुमार सडकों की धूल फाक रहा है एक जूता जूता भी नहीं बदल रहा है एक टी-शर्ट आप अन्जाजा लगा सकते हैं जहां प्रधान मंत्री इस देख में असी करोंड लोग पांच किलो राशन पे जिन्दगी गुजार रहे है वहाँ प्रधान मंत्री अपनी महगी ब्रैंडिंग क्यों कर रहा है क्यों? क्योंकि वो उद्द्योग पतियों के करीब दिखना चाहता है लेकिन हमारा नेता गरीबों के करीब दिखना चाहता है उसके दिल में गरीबों के लिए प्यार है तो वो गरीबों की तरह जिन्दगी को बहुत सामाने तरीके से जीता है उसकी गारियां बहुत महंगी नहीं है उसके जूते महंगे नहीं है उसकी टी-शिर्ट बहुत सामाने है जो है वो 400 रूपे का मिलता था UPA2 के दौरान साथे 1100 का कैसे मिलने लगा तो फिर इस्मृति इरानी जी एक प्रेस कॉंफेंस करके बताएंगी कि मैंने तो प्रियंका गाल जी को जो है ना नमाज पढ़ते देखा अब आप गैस सिलेंडर पर बात मत करो आप बात करो नमाज पर भाई आप ये ध्यान भटकाने की इंतहा है ना आपको याद होगा रविशंकर प्रसाद जी विजय गोयल जी स्मृति इरानी जी भाजपा के तमाम बड़े बड़े में था प्याज की माला लटका के आलू की माला लटका के दिखें होंगा विजूल तो मौजूद है आ अचे दिन तो अमा निये को मुबारो को अर्षा करो मैं पुराने दिन की मअ दानों हो बहुत अच्छो पती को भी रहें कि वकॉत निधराने संगर्श कर रहें हैं टिखें धिनार फक्रीयों कह RAW भी वे उड़ेशके को भी वो गडियो के लिए उटक्ष के लिए दिख जर सरकार संसद में इस बात पत्ती ही वहवाई करती है, क्यों जो है असी करोन लोगों को 5 किलो राशन दे रहें, कहते हैं हैं? यह इसी करोन का अंकड़ा कम क्यों नहीं हो रहा है? भए आज से तीन साल पहले ऐसी करोन को आप राशन दे रहे था, पिर दो साल पहले भी Aksi करोन को राषन दे रहें, पिर एक साल पहले भी इस बार भी आपने पर्लिमेंट में का हैं, Aksi करोन लोगों को राषन दे रहे हैं, यह अगरा कम करिये हैं, वो खुद कब से खरीदना चाले हो रहे हैं? उनको इस लाइक बनाईए ना, कि वो खुद खुरीद सकें, आपने किसी को तो इतना बड़ा अमीर बना दिया कि वो दुनिया चौप 10 में पहुच जाए, और आपने कि-जिए को इतना गरीब बना दिया, कि वह डुक्रण को इतना गरीब बना दिया कि वह पांच किलो राशन के लिए Modely कई लाइन स्टेट माना जा रहा है कॉंग्रेस के लिए काफी उथल उथल चल रहा है काफी टाइम से MP हमने एक अपसेट देख लिया अल्रेडी किस कॉंग्रेसी सरकार रफॉम होई और फिर वापस BJP जो भी हुआ मतलब वो सबको पता है वो भी आर्काइव में है आपको क्या लगता है क्या इस बार नया होगा क्या डिफरेंट होगा क्या चीजे स्टेबल रहींगी इस बार के लेक्शन में लेक्शन अब पहले हम बात करते हैं राजिस्थान ठीक आप हालिया दिनों में देखें पिछले आप यह पाएंगे कि अशोग गहलोज जी के जो कुछ काम है वो इतने शांदार राइट टु हेल्थ का जो बिल है वो इस देश में पहला स्टेट है राजिस्थान जहां वो लागू हुआ इस्थिती है कि आज लोग जह जह कार कर रहें सरकार की कि आपको इलाज कराना है प्री चिरंजीवी योजना एकनी शांदार योजना गय सिलिंडर पांच सो रुपए का दे रही है सरकार तो यह सारे जो काम है हमारा काम हमें वापस ले आएगा अब रही सम्वेदन शीलता की बात तो हम एक लोगतांत्रिक दल है अगर हमारा एक कोई नेता जो है वो किसी चीज पर विरोध भी कर रहा है या आंदोलन भी कर रहा है तो यह स्वस्त तरीके से लेखा जाए इसमें भाजपा के लिए खुश होने के लिए क्या है भाजपा का कौन सा चेहरा है जो सरकार से सवाल पूछ पा रहा है चलि अगर किसी बात पर हमारा ही नेता हमारी सरकार स सवाल पूछ रहा है तो ये तो मैं तो किसी लोग कंत्र के लिए मैं इसे और अच्छा मानूगा वो तो अच्छी चीत है लेकिन भाजपा के पास ऐसा कौन सा चेहरा है राजस्थान में जो खड़ा होकर कि आज तक विधान सभा से लेकर सड़क तक एक सवाल पूछ पा रहा ह तो बताईए गजंदर सिंग शेखावज जी खुदी फासे हुए है सरकार जिस दिन थोड़ी सी और सुबूतों के साथ हाई तो जेल चले जाएंगे मैं तो बोलगा है बहाच्पा को आउट ओफ़ द सीन रखते हैं अभी सिर्फ अगर इन दोनों के बीच पें कांजराशन करें कांजन या कॉन्टिक्ट तो बंता ही है थीक है अगर थी अगर विशन मनमुठाव है थीक है सचिन वाइलड जर्शें को दोनों में से कोई एक अगर आप यह सोचते हैं लेकिन तब भी Congress तो Congress तो है ना उसकी जड़ में तो Congress यह ना सरकार तो Congress की है अब इधायक जिसे आगे देखेंगे दोजार इसके तेईस के चुनाओं में बिधायक जिसे चाहेंगे वहागे मठेगा इसमें इसमें भुट विपक्ष के लिए यानि कि वहां के विपक्ष के लिए बहुत होने के लिए कुछ नहीं अब आये मद्यप्रदेश पिछले आप दो महीने का आप हालिया जिनों में व हमारे हमारे कोई मसला नहीं हमारे हम डिगवीजै गॉर कमला जी दो बड़े नेता है तो में बढ हनाराज बाऌट हैं को फोसली ही आप और विजय जी हर मंच पर कहते हैं कि कमलाज जी मुख्यमंत्री होंगे तो वहां कोई मसला ही नहीं है तो हम और एक बड़ी बाद तीन राज्य जहां भाजपा ने लोक तंद्र को लूट के सरकार बनाई मद्यप्रदेश, करनाटक और महरास्ट्रा ये तीन प्रमुकराज करनाटक के रेजल्ट आपके सामने है मद्यप्रदेश का कुछ दिन बाद सामने हुआ और इन दोनों से ज़्यादा खतरनाक रेजल महरास्ट्रा का होगी मैं महरास्ट्रा से सांसद हूँ इसलिए मैं वहाँ की जमीन की नबज आपको बता रहा हूँ जनता में बहुत गुस्ता है जिस तरह से शियुसेना को तोड़ा इन्होंने महाविकास अगारी की शांदार सरकार जिसने कोरोना के दौरान बहुत शांदार काम किया था उस सरकार को गिरा दिया गया कोविट के दौरान सरकार को तोडने की कोशिशें भाजपा कareती रही उस सबसे जनता में बहुत नाराज किया लोकों को बुरा लगता होगा है अगर आप अपने आपको राज़नेता अलग करतें और आप एक कॉममन मन ले आपने किसी को वोट किया और आपने उसको सरकार भी मनवाई और कुस दिनों बाद में वो चड़ा जाए दिल से बुरा तो लगता है और उधर मनीपुर में भाजपा की ही सरकार है लेकिन दंगे हो रहे हैं साथ से ज्यादा आधिकारी कांकड़े हैं कि लोग मारे गए हजारों लोग बिस्थापित हुए तो जनता पहले जो है ना इतने माध्यम नहीं थे आपकी बात पहुँचने का पहले ये था कि अख़बारों में छपा तो छपा नहीं छपा रास्टी मीडिया में आया नहीं आया अब तो यह ना कि सोशल मीडिया आपकी एक मतला आपके दोरा नॉमिनेट की गई एक पूर्व सांसत मेरी कौम जी उन्होंने वीडियो बना करके कहा कि मेरे मनीपूर को जलने से बचाईए लेकिन तकलीफ होती है आज तक पुर्वान मंतरी और बिन्यमंतरी जी का एक बयान मनीपूर आपका अपना राज्य है न सही बत तो उसके लिए आपको बोलना चाहिए लेकिन अब ये है मैं फिर आके ही कहूँगा कि लोगतंतर के चौते हस्तम की जिम्मेदारी है कि मजबूर करिये इसी देश ने ये भी देखा है कि प्याज पर सरकारे गिरी है प्याज की महँगाई पर पेट्रोल डीजल की महँगाई पर सरकारे उथल पुथल हो गई है बरस्टाचार के खिलाब सरकारे उथल पुथल हुई न अन्ना जी बैठे जंतर मंतर पर रामलीला मेदान पर सरकारे उथल पुथल हो गई आज ये है कि 20,000 करोन रुपे एक शेल कंपनी के जरीए आए है देश का बिपक्ष का सबसे बड़ा नेता जो है वो सवाल पूछ रहा है पाल्लेमें अजादी है मैं सदन में देख रहा हूँ, मुझे लगता था कि मैं मंच से उतरूँगा, इस मंच पर खड़ा हूँगा, तो यहां कोई बोलने से रोकेगा ने, लेकिन यहां तो यह है कि आप बोलना शुरू करेंगे, मतलब सत्ता पक्षल्णा मचाना शुरू कर देगा, आपको बोलने तो सभापती महोद है, स्पीकर महोद है, आपका भाशन एक्सपंच कर देंगे, उसमें से तमाम शब्ध हटा देंगे, यार ये आप लब लोगों के क्यों सिलना चाहते हैं, क्यों डरते हैं, आपने जो अपनी विश्व विजई छवी बनाई है, वो लोगों के बोलने से क इसे तूप जाएगे, इतना क्यों डरते हैं, इतने डरपो क्यों हैं आप, ऐसा होता है कि राज्य सभाह में बोलने नहीं मिलता गई बर, होता है, मैं चश्मदीर, मैं गवाह बैठा हूँ, मैं राहुल, चलिए, मैं तो पहली बार का सांसद हूँ, राहुल जी विपक्ष के सबसे बड़े नेता है, उन्होंने रास्ट्रपदी के अभिवाशन पर लंबा सा भाशन दिया, लोकसभा में, मैं राज्य सभा में हूँ, लेकिन फिर भी में उस दिन वो भाशन सुनने के लिए गैलरी में जाके बैठा, और मैंने अब्राहुल जी को सुना, बहुत बह चालिस मिनिट के आसपास बोले, आप को हैरत होगी, आप वो मंगवाईए उनका वो भाशन, आप ये पाएंगे के 50% से ज्यादा भाशन इक्सपंच कर दिया गया, अगर आप इतना डिक्टेट करेंगे, इतना सेंसरशिप कर देंगे, पारल्यमिन की कारवाई पर, तो ये मिलता है, कैसे हो दायों? बिल्कुल नहीं, इस मुखालते में बिल्कुल नहीं, आपको अपना वक्त छीनना पड़ेगा, आपको अपने वक्त, पहले बात तो आप जाएंगे, तो आपको, कुछ महीने तो समझने में पर पूरे 5 साल लोगों की गुदर जाते हैं, समझने म हम लोग पर ऐसी दुनिया से आये थे, कि जहां थोड़े भूत समझे समझाए लोग तो बोलने का जुनून भी था, जुनून भी होना चाहिए, तो फिर आप कोशिश शुरू करते हैं, कई सारी प्रक्रियाएं हैं, उसमें आपका अपना एक समय होता है, जीरो आवर, जहा पार्टी को इसे एक घंटे मिला, तो अब पार्टी मेधारित करेगी कि उसे एक घंटे में कौन-कौन लोग बोलेगा, उसमें भी जो बहुत सीनियर नेता है, उनका बड़ा, जाहिर सी बात है, पहला हक उनका है, तो जुनियर का बहुत बाद में नमबर आता है, तो आप स्पैट के कारवाई ही देखिए, लेकिन जुनियर अगर कवी हो शायर हो और मतलब बातों से तंज अच्छे से कस पाए है, तो फिर तो क्या ही बुराई है, तो तब आप कसेंगे, जब बोलने का मौका मेलेगा, तो बोलने का मौका पाने के लिए आपको बड़े जतन करने तो उसमें आपको चुकि वो फ्राइडे को आता है, तो ज्यादा तर सांसत फ्राइडे को अपने अपने घर निगले जाते हैं, तो बहुत कम सांसत बचते हैं, तो आपकी अगर पसंद का विशह है, तो आप तयारी करके जाएए, बोलने वाला कोई है नहीं, तो तुरंत आप नाम देते हैं, तो आपको 10-5 मिनिट गोलने के लिए मिल जाता है, लेकिन मुझे जब मैं उनस्टी में आया, तो उसी दौरान मेरे इलाबाद उनस्टी के बच्चे जो है, वो 400% फीस बढ़ा दी गई थी, तो उसको लेके 90 दिन से बहुत प्रोटेस चल रहा था, तो राज्यसभा के लिए ये थोड़ा नया सा है, के पचास साल से कम के लोग अमूमन राज्यसभा में नहीं जाते हैं, लेकिन मैं खुशनसीब हूँ और मैं शुक्र गुजार हूँ अपने नेता का, राहुल गांदी जी का, सोनिया जी का, प्रियंका जी का, खरगे साफ का, क मैं 34 साल के उमर में राज्यसभा में आया, और आने के बाद, आप यंगेस्ट है, हम और रागव, रागव चट्ड़ा हम आदी है, हम दो लोग लगबच हमुम रहें, तो हम आने के बाद हमने थोड़ा सा, जहर सी बात है, नया खून आता है, तो वो नई तरीके से अपनी बात करता है, हमने जीरो आउर भी लगाए, हमने उपरास्टपती महोदे से मिल करके कई बार गुजारिश की कि सर ये बच्चों का मुद्दा है, ये आपने आद कि होगा, कोविट के दौरान, कोविट के बाद, आफ्टर कोविट, बहुत सारी हार्ड अटेक से मोते हो रह क्योंकि लोग ऐसे डांस करते करते मर जा रहे हैं, लोग ट्रेवलिंग करते करते गिर रहे हैं, तो मुझे इस विशे को उठाना ही है, तो जब आप बहुत जिद कर लेते हैं, तो इस पीकर भादे भी आपकी बात कभी कभी सुन लेते हैं, तो बोलने का मोका मिल जाता है, तो मुझे तो मैं मानता हूँ कि तीन सेशन गुजरे हैं, पहला जो था वो तो ऐसे ही गुजर गया, क्योंकि वो पुराने उपरास्टपती थे, उनका विदाई समारो का सेशन था, तो वो ऐसे ही चला गया, शपत लेने में ही, एक बार बोलने को मिला था, शपत लेने के कि जीरो और लगाया, स्पेशल मेंचन लगाया, एक प्राइबेट मेंबर रिजोलूशन में भी मौका मिल जया, और यह जो तीसरा सेशन था, इसमें किसी को मौका नहीं मिला, क्योंकि हम अडानी के मुद्दे पे चर्चा करवाना चाहते थे, सरकार ने एक भी दिन, सरकार में एक भी दिन, ऐसा पहली बार हुआ, कि सरकार ने एक भी दिन सदन नहीं चाहने दिया, अमूमन विपक्ष नहीं चाहने देगा, अमूमन विपक्ष अप्ष अपनी बात रखने के लिए नारे लगाता है, या प्रोटेस्ट करता है, लेकिन पहली बार ऐसा हुआ कि सदन बंद करा देते थे सदन, सदन तीन मिनट चार मिनट में सगित हो जाता था, हमारे कानों में बस एक सदा आती थी कि सदन कल तक के लिए सगित किया जाता है, फिर हम बहार निकलते थे तक्षी लेकर के, मोधियदानी भाई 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 देश में एककर खाई मलाई ये नारे प्रोचक रहा है, तीन सेशन बड़ा, तो अच्छा है, ये उपोसेशन अच्छा है, तो जूड क्यों नहीं रहा है, ये कईयों का सवाल है, जूडा हुआ है, आप देखिए, मतलब अगर अगर आप UPA1 या UPA2 देखिए, जिस हसाब से कॉंग्रेस के साथ बागी पर्टिय मतलब जड़ा है, नशस्य अटिलिवज जूड़ जूड़ी हुई थी, आप आपको कही όले लाकिंग देखता है, अब मान। आपको जो लाकिंग अभी दिखता है, ये चुनाव आते आते आपको वो सही दिखेगा, अभी जूड के क्या करें, घारे काम करेंगा, और क्या क लिडर आफ अपोजीशन के मतलब चैम्बर में रोज जुडते थे हर दल 19-19 दल अडानी के मुद्वे पर रोज जो है वो प्रोटेस्ट करते वे बहार निकल रहते हैं पारलेमेंट में आपको याद होगा हम पहले फ्लोर पर खड़े हो करके सारे सारे दल इसी को तो जुड़ना कहते हैं और जुड़ने की परिभाशा क्या है यह तो भाजपा बताती है कि नहीं आपस में बड़ा मन मुटा है अरे भाजपा को भाजपा के साथ जेडियू था कि नहीं था क्यों कर दल कि छोड़ के चला गया उनको छूड़ना लेकिन वो क्या करते है मीडिया के बताते कि बिपक्ष जूड नहीं जा इस प्रोटेस्ट कर रहा है पर्लेमेंट में साथ में वाक आउट कर रहा है कि हर जगा जो है वो मीटिंग्स हो रही है उदर नितीज जी पता चला ऐ करनाटक का हमने चुनाओ जीता तो खरगे साब को देश बर के विपक्ष के नेताओं ने फोन करके बधाईयां दी मैं उस दिन मौझूद था जब खरगे जी दिल्ली आये तो हमारे सामने ये बात करें इनका फोना है इनका फोना है तो अब और सरकार को सूचना दें क्या कि हम जुड़े हो हैं भाई हम चिट्टी दोड़ी लिखेंगे सरकार को तो मीडिया का काम है वो पता लगाए उसके ये खबरें देना तो मीडिया का काम है मीडिया तो सिर्फ ये तब स्टेट के नेता का फोटो लगाएंगे यही मीडिया वाले लेकिन भाजपा कहीं भी जीते मनला इस्थिती है कि भाजपा ग्राम पंचायत का भी जुनाओ जीते तो उसका भी श्रे मोदी जी को दिया जाएगा लेकिन इतनी सारी रहलिया इतने सारे रोडशो करने के बाद मोदी जी की पार्टी चुनाओ हार जाए तो उसकी जिम्मेदार मोदी जी नहीं है आप अगर मैं उस दिन तो डिवेट जिसने रेजल्ट आ रहा था मैं डिवेट में था कई मतलब आप यह कह दो कि नहीं हार तो म कॉधी जी कि हार तो मैं भड़व कई एंकर तो ऐसे मतलब रियक्ट करते तो किसे लगता है कि आपने उनके पारिवारिक किसी बुदूर्ग सदस्ज के बारे मैं ऐसी बात बोल दी तो बड़ा मदब बड़ा ने क्या ही करे क्या ही बोले हम बोले तो बोले क्या हम करें तो म यह काफी एक popular comedian है उनके आगे बीछे यह जो आपने अभी लाइन वो लिए उलगती है साहित्य संगील कला विहीना साक्षात पशू पुच्छ विशान हीना हमने बच्पन में संस्कृत का यह सूत्रवात्य पड़े अगर आपको साहित्य कला संगील इस सबसे आप विहीन है यानि कि इन सबसे आपको कोई लगाव नहीं है तो आप इंसान नहीं है फिर आप 18-18 घ राहुल से आप जब मिलेंगे राहुल आपको राजनेता से ज्यादा यह एहसास दिलाएंगे कि वो एक अच्छ इंसान है वो आपसे बात करेंगे साहित्य पर वो आपसे बात करेंगे फिलोसफी पर वो विश्र की राजनीते पर बात करेंगे वो आपसे यह नहीं पूछे आप से आपने इंसानियत बची रहने देना चाहते है राचनी की जोईन करने के बाद आपको मशीन नहीं बनाते हैं यहां तो खबरे कैसी आएंगी करनाटक का चुनाव खतम भारती जन्ता पार्टी की कार्यसमित की बैठक में जुटे लोग 2024 के एलेक्शन के लिए इसको एक पक्ष यह भी तारीफ कर सकता है कि इन देखे कितने डेलिकेटेट हैं एलेक्शन के लिए लेकिन एक पक्ष तो यह भी कह गर निए आप सिफ चुनावी मशीन है आप करनाटक में खड़े होके रेलियां कर रहे हैं और मनीपु धूंधू करके जल रहा है आपके प्रास्ट पढ़कों में होंगे ही होंगे हैं थोरा फोरी है थेंक गॉड में किसी ग्रूप में नहीं हो थैंक गॉड प्लीज नमबर में आप किसी वाटसप ग्रूप में नहीं हूँ, मैं गुड मॉनिंग आ जाते परिवार के उसी से परिशान होगे हूँ, आप सोचो मैं विपक्ष में हूँ, मुझ तक वो मैंसे जाया पलटके, कि मोदी जी का अगवाद के उन्होंने उक्रेन और रसिया के युद्ध रुकवा दिया, अब जो भी हो, आप मीडिया में हो, आप तो जानी नहीं होगी ये टेक न्यूज है, लेकिन, बड़े मीम के लिए बड़िया गॉन्टेंट है, वो बचारों को क्या पता कि ये मीम है कि क्या है ये, लेकिन, मनीपुर जल रहा है, युद्ध और वहां के जो दो, मतलब, साथ रहने वाली कम्यूनिटी आपस में लड़ रही है, आप की सरकार है, आप क्यों नहीं फोन करके हालात बहतर करवा दे रहे हैं, ये सवाल कौन पूछेगा, मुझे कोई बीज़े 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 ये सवाल करते हैं कि मोधी जी कौन सा टॉनिक लेते हो, मोधी जी आप खाते क्या है, मोधी आप पर्स में क्या रखते हैं, पैसा या नहीं, ये सवाल है, मतलब ये पत्रकारिता है, मैंने तो जर्नलिजम किया है, ये तो शुद रूप से तीत पत्रकारिता है, श्वेत पत अगए जाएगा, यू पीय की सरकार बनेगी, अच्छे भाहुमत से बनेगी और जो ये अच्छे दिनलाने का वादा करते थे वह बहतर दिन अच्छे दिन, यू पीय लेकर के आएगी, इनके बस का नहें महहत्वाइब कम कर रहे हम 500 स्लिंडर दे रहे हैं यह1,100 स्लिंडर दे रहे हैं- आको कम नहीं लग रहे हैं- इस लिखा ऐसे लिखता है कि किसी भी सरकार को अपने में बोज नहीं लेना चाहिए, अगर वो 800 का आता है और आप 500 दे रहे हैं 300 सबसेडी वो कहीं न कहीं प्रॉबलम है महत्वपूर्ण बात है कि अगर आता हो तो कच्छे तेल की कीमत आप बहुत कम है ना जब बहुत महंगा था UPA के समय में कच्छे तेल की कीमत महंगी थी तब हम सस्ता तेल बेंचते हैं आज कच्छे तेल की कीमत सस्ती है लेकिन पेट्रोल और डीजल जो है वो दुगने रेट पे सरकार बेंच रही तो इसका मतलब आप अपने तेल कंपणियों के जो मालिक हैं गैस कंपणियों के जो मालिक हैं उनको आपने फ्री हैंड दे दिया कंट्रोल कौन करेगा आप मुझे एक चीज बताइए 2014 से पहले आप फ्लाइट में तो आपने सफ़र किया ही होगा जिन एरलाइन के टिकेट जो है न यहां दिल्ली से बंबई का टिकेट 5000 कर रहा होगा 6000 में मिल जाता था 4000 में मैंने 1100 रुपए के टिकेट दिल्ली से मुंबई का 1100 रुपए का गो एर का टिकेट ले करके मैं कभी सम्मेलन मुशारा पढ़ने गया हूँ आज कितना है आज अभी आप तेखें दस दिन बाद का भी टिकेट आपको 10,000 के उपर का मिलेगा दिवालिया हो जा रही है एर इंडिया बिग गई गो एर अभी गो एर दिवालिया हो गया इस 25 जेट भी लगपक उछी कगार पर है और जेट एरवेज खतम हो गया तो आपने तो जो है मतलब क्या अच्छा किया अगर मैं इस सरकार से पूछो कि क्या अच्छा किया कोई चीज तो होगी BJP की जो पसंद होगी कोई एक नेता होगा जिनको चली मैं नहीं बोलता हूँ कि उनके काम पसंद होगे बड़ इन जनरल लगता है कि वेक्तित तो अच्छा है कही होगे कही दोरा है नहीं कि BJP में कही कॉंग्रेज से गयज नेता अच्छे है अरे ऐसा नहीं है बत और इंसान अच्छे है अच्छा एक चीज बताओ वो जब सेंटरल हाल में बैठते हैं तो बड़ी अच्छी सी बात करते हैं और यह कहते हैं कि हम भी उप गये लेकिन क्या करें पार्टी में हैं तो चुप रहते हैं तो अच्छे लोग हैं इसमें कोई दोरा नहीं है मैं यह नहीं कहता कि सब खराब ही है लेकिन अब वो पार्टी में है विशारे तो ठीक है लास्ट कब कुछ लिखा था टाइम मलता है अब मतलब आप बिजी स्केडियूल रहता है पुश्किल हो जाता है अच्छली प्राइटी बदल जाते हैं सभी बात है जिम्मेदारिया बहुत बड़ी हैं कभी सम्मेलन है बशारे हैं आप रोज हर मतलब हटे में तो जवाब देही जो थी ना उस ओडियन्स के प्रती थी तो जाते थे खूब रोज कुछ नया लिखना है हर विशह पर कुछ नकुछ लिखना है तो बड़ी आजादी थी अब यह है के सेशन चलना है तो सुवे से जैसे होता है एक अच्छे चात्र की तरह कि खकी है तो बहुत रहते है मैं जाता हूं ऑने पोर बैठता हूं सब को सुनता हूं और प्रिपेर करके जाते हूं और प्रिपेर इन दे सेंस कि हाँ मैं मुझे जिन विश्वों पर बात करना है मैं कोशिश करता हूं कि उनके फैक्ट्स लेकर के जाओं बाकी वहां लफाजी तो कर नहीं सकते आप आपको बहुत बाकी भाजपा के ज्यादा तो लवाजी करते हैं, मंत्री तक लवाजी करते हैं, फैक्स के साथ बात नहीं करतें, डेटा नहीं देना चाहतें। मतलब ये मैं ऐसे सांसद ये बात कह रहा हूँ कि कई मंद्र आप जिनका जवाब तो है वो पार्लियमंड के अंदर देना पड़ता है मंत्री को उसमें भी हीला हवाली है पहले जवाब दे ही होती थी आज गाउं में बैठा हुआ एक रेक्टिय उसको लगता है कि हमारा बाहत बड़ी बात है हमारे मुद्ध का हल हो जाए लेकिन आज ष्तिति हो है कि मैंने दो महीने से法श स्भाई हो गया हूंगा आप टीम में लगने से स्य जादा हो गया है में इस्छा क का इस भी मम रृता बीजती का मुद्ध्ध हो जाए हैं जिस होता यह क्ए था आप हो जाएंगे ताहे तो मरता रहे साथ सो किसान शहीद हो गए जब दिल आएगा तब वापस लेंगे किर्शी बिल नहीं तो नहीं लेंगे कि इस यह जब सरकार गठित हुई थी 2014 में तो सरकार के बड़े मंत्री ने कहा था कि हमारी सरकारों में स्टीफे नहीं होते हैं तो पता नहीं इस बात को बीजेपी इतना क्यों फॉलो करती है साथ सो किसान मर गए बेटिया मतलब यह जिन्होंने इस देश के लिए मेडल लाया है अगर वो आरोप लगा रही हैं तो आप यह कह रहा है कि पहले जान्छऊ होगी फिर सब कुछ कारवाइब और आप के ऊपर भी आरूप लगता तो पहले आप जेल मेंहोते फिर जांच होती तो इस सरकार ने मतलब खास आदमी और आम आदमी के बीच में कितना गयब भद्या अडानी के मुद्ध की जांच होगी से भी लटकाए पड़ी हुई है कोई मतलब ही नहीं है तो क्या ही कहें सरकार की मुद्धों पर लगता है कि आप अपना सरक हुजाईए पार्लियमेंट में बैठके आप ऐसे माथा पीट लेते हैं कि भाई क्या जवाब दे रहें मैंने एक क्वेश्चन लगाया उसके पर लगता है कि आप आप अपना सरकार पार्लियमेंट को लेने लगेगी तो लोकतंत्र बचेगा क्या एक तरफ तो आप 20,000 करोंड करके बड़ी भारी संसत बना रहे है और जो पुरानी संसत उसको हलके में ले रहे हैं नह संसत को देखा था तो प्रक्रिया चल रही है तो देखूंगा यह तो नजरे है करनी को भी देखा नई को भी देखूंगा नई संसत में बैठ के हमारी पार्टी सरकार भी चलाएगी तो भी देखूंगा आप बनाओगे आप सरकार हम चलाएंगे उसमें तो इस कहने बाद थोड़ी आपके जो फैंस देख रहे होंगे इस को इस conversation को उनके लिए कोई ऐसी शाहिरी जो शायद अभी जुबा पे हो और देश के हालात को बया करें देखे मैं बहुत दिन बाद अभी मुशाहरे में जा रहा हूं इस तारिक को बहुत दिन बाद मतलब बहुत दिन बाद कितने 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 कट सा गया था मतलब एक तो मैं मेंबर अपार्लेमेंट हो गया और तो फिर जाही ने पार्टमेंट का हेड हो गया तो बहुत बहुत वैस्तता बढ़ गई वो फैंस की बड़ी सारी शिकायत रहती तो जाऊँगा अब बड़ा जीब लगे लगे ना स्टेज में अचानक से MP बन गए और स्टेज बजा बड़ अलग सा लगेगा बिलकुल अलग लगेगा आप मानो ना मानो अभी तक एकदम कॉवन निसान थे अचानक से MP बन गए और को अभी तो निसान प्रोटोकाल सूचते हों को से बड़ा गूमता हूँ इसलुटीन में जाना वह कोशिश करता हूँ खुद गारी चलाओं लोग टीशिट पहन के निकल जाता हूँ अमूमन जहां जिन शॉपस पर चाना रहता था आज भी जाता हूँ तो चाय पीता वहीं चाय पीता हूं, जो कि अच्छी चीज है, हम नए शहरों में रहकर भी पुराने ही रहे, हम नहीं बदलेंगे, और हम कोशिश करेंगे कि हम कभी न बदले, हम जिस दिन बदल जाएंगे, उस दिन हमें लगता है कि हम भी खर जाएंगे, राजनीती में यह सच है, मतलब यह बात जल्दी कोई बोलेगा नहीं, कभी अशोक साहिल का एक शेर था कि घंबो की आँच में भी मुस्करा कर चलना पड़ता है, यह दुनिया है, यहां चेहरा सजा कर चलना पड़ता है, और सियासत साजिशों का एक ऐसा जाल है, जिसमें कही चालों को खुद से भी छु आजाती है, तो मैं तो यह शेर सुन-सुन के बड़ा हुआ था, तो बड़ा डर भी था कि अमतलब कैसी साजिशें, कैसी साजिशों का जाल, आने के बाद लगा कि नहीं होती भी है, ऐसी नहीं है, मतलब लोग माला पहना के गर्दन दोज लेते हैं, लेकिन उसके मुझे लगता है कि यार कुछ प्रतिशत अपने अंदर की रशनातमक्ता, अपनी क्रियेटिविटी, अपना आर्ट और लगाओ अपना जमीन से, उसको मत खत्म करो, मतलब आसमान में उरो, लेकिन जमीन पर चलो तो फिसल मत जाओ, पत्रीली जमीन हो, या फिर गीली जमीन हो, या फिर संग मर्मर हो, मतलब उस पर यह नहीं लगना चाहिए कि आप फिसल रहा है, हम 2023 में बैटे हैं, 2024 एलेक्शन के पहले कोशिश करूँगा वापस से एक वर आपको परिशान करो, इंटर्व्यू लूँ, तब इसी बात पर, कि सत्ता का मोहो कितना और सर के ऊपर च कि आप 2024 में हमारी सरकार बन जा उसके बाद हम से इंटर्वी लूँ, चलिए ठीक है, 2023 में भी लीजए कि महारास्टा जीते हैं तब आप लीजएगा तो तब भी आपको लगेगा कि हम नहीं बतले, सच में और यह मैं अपने दर्शकों से भी कह रहा हूँ कि जिल दिन आप लेकिन अगर आपको लगे कि जो मैं मूल रूप से जो इमरान था मैं, मैं कहता हूँ कि मैं भारत का इमरान हूँ, तो जो मेरा मूल था, वो कभी बदला दिखे, तो आप मेरा गिरेबान पकड़ लेना कि नहीं इमरान तुम ऐसे थे और तुम बदल गए, मैं नहीं और आ समंदर किसने तुझ से कह दिया प्यासा हूँ मैं, मैं सियासत बदलने आया हूँ, सियासत की वज़ह से, खुद को बदलने का जिस दिन मुझे डर लगेगा, उस दिन छोड़ दूँगा सियासत। आप छोड़ने पर आने तो आप दिल ऐसा कि सीधे किये जूते भी बढ़ों के, और दिद ऐसी कि खुद ताज उठा कर नहीं पहना, तो आप दिखिए, जो साहिते से जुड़ा वेक्ति है, किसी भी आर्ट से जुड़ा वेक्ति है, वो एक वक्त के बाद जो है ना, फिर वो नहीं बरदाश्ट जिल सकता है, वो साज़िशों में जब उसे लगएगा कि नहीं ज्यादा साज़िश हैं, तो ठीक, हम कुछ करने आएं, हम, हम, हमें लगता है कि हम ठीक है, हम सो प्रतिशत समाज नहीं बदल सकते हैं, हम 10 प्रतिशन में सरकारे हैं, हम उनसे सौ काम नहीं करा सकते, लेकिन अगर हमने एक काम भी बुन्यादी करवा लिया, तो वो एक काम जो है, वो लाखों करून लोगों की जिन्दगीों पर असर डालता है, तो ये कैन्वस ऐसा है, कि यहां रह करके आप एक काम करा ले जाओ, तो आप यकीन करें कि आप जिन्दगी पर आपको इस अंतुस्टी रहेगी कि आप मन्चों पर खड़े हो करके, पूरी जिन्दगी जितना कुछ करते, उसका मतलब उसको जमीन पर उतार के, ठीके, रहूल जी ने मुझ से एक बार ये बात कही थी, कि जो नजमे तुम करते हो, उसके हल निकालने की कोशिश करें, उसका हल सियासत से निकलें, और यही वो बात थी जिसने, मतलब, वहां सब कुछ था, वहां पैसा था, और वहां, मतलब, राजनीती में आपको मूल रूप से तीन चीज़े मिलती हैं, पैसा, ताकत, और लोक प्रियता, यही ती इन चीज़े इनके लिए लोक राजनीती में आते हैं, हम जैसे फकीर लोगों को तो पैसा थीक है, तनखा मिल जा रही है, जो भी खर्च हो जाती है, यार दोस्तों के, यार दोस्तों बढ़ते चले गए, तनखा तो वही है, जो है, तो पहले तो ज्यादा पैसे कमा लेते तो अब है क्या कि दो चीज़ें पहले से मिली हुए कि आपको पैसे यहां से तो ज्यादा मिलते थे हैं, आप पहले भी देता था, अब नहीं देंगे तो और लाना से बही है, अब तो लगेगा कि नहीं, आप तो बिलकुल अन्याय कर दोड़ा, कि मतलब अब इज़स आद जी कहते हैं, यह MP साथ कहते हैं, तो मुझे बहुत बुरा लगता है, तो मुझे बहुत सार एंपीस को आप देखेंगे कि उनको इलगेगा कि मैं अपने दोस्त को बिठा के गाड़ी चलाओं तो अब तो मेरे प्रोटोकॉल के खलाफ मैं तो कोशिश करता हूं कि नहीं गाड़ी सार दोस्त में मैं ड्राइबर रखने का बहुत बर्जदा है, जिससे ख्याल ना मिलता हो, तो वो लगता है कि कोई रोबोट बैटके गाड़ी चला रहा है और हर समय आपको जागरूक रहना पड़ता है, वो ब्रेक मारता है तो आप भी जो है लगता है कि आप भ प्रतिमिम्ब और प्रतिमिम्ब और अक्स अक्स वह भाई फिल्म आई थी एक काफी पॉपुलर है चलिए इंशाललह आपके जो खयाल है वो और लोगों तक पहुंचें आप लोगों में और लोगप्री हो आपका काम बोले और 2024 में जो आप ड्रीम कर रहे हैं कि आपकी सरकार बनेगी वो उपर वाला पूरी करें मैं सरकार बनने के बाद अगर बनी तो उसके बाद नहीं बनी तो भी उसके बाद आपका वापस से इंटर्विव लोगा जहां राजनीती से जाड़ा जाड़ा आपके व्यक्तित्तों के सवाल पूछे जाए और आपकी पसंद के बात की जरूरी है लोगोस्तों और यह होना चाहिए मैं इसके लिए आपकी तारीफ ही करता हूं आप जब चाहेंगे तब मिला करेंगे जरूर बहुत-बहुत शु का एक ऐसा जाल है जिसमें कही चालों को खुद से भी छुपा कर चलना पड़ता है अक्सर लोग शायरों से कवियों से बहुत डरते हैं और अगर वो पॉलिटिक्स में आ जा तो काफी डेडली कॉम्बिनेशन है वालिट साहब चाहते थे कि मैं डॉक्टर बनूं और इंट सुरिकांत्र पाठी निराला जिसके सीनेट हॉल में कभी आकर के फैज अहमत फैज ने नजमें पढ़ी हो जो भी मिलता है उसी को देखने लगता हूं मैं क्या करूं मजबूरियां है गाओं से आया हूं मैं और मैं तेरे साहिल पे आया था कि देखू तेरा जर्फ ऐ समंद आज तो हालत है कि आप चार पंक्ती पढ़ दो तो आपके खिलाप ले करके फायार खड़े हैं लोग लेकिन भाजपा के पास ऐसा कौन सा चेहरा है राजस्थान में जो खड़ा होकर कि आज तक विधान सभा से लेके सड़क तक एक सवाल पूछ पा रहा है वसंदुरा रा यह जो है ना आप लिखते बड़े हों है जो भी बोलो आप लिखते बहुत बड़े हो आप यह कह दो कि नहीं हार तो मोधी जी कि हार है तो मैं तो कई एंकर तो ऐसे मतलब रियक्ट करते हैं किसे लगता है कि आपने उनके पारिवारिक किसी बुझरग सदस्त के बारे में आपके राष्ट्री अध्यक्षि ने कहा था और वाटसप पर यह मैसेज बहुत सर्कुलेट किया गया था कि मोधी जी के एक फोन कॉल ने यूक्रेन का युद्ध रुकवा दिया यूक्रेन और रसिया का आपको तक भी पहुंचा ही वह ता पक्का पहुंचा होगा अधा फ्रेंड एक चीज पूछना चाहता हो मालोग मुझे कुछ भी नहीं पता क्या होता राजयोसभा के अंदर जब आप जाते हैं कि हर इंसान को एक टाइम दिया जाता है बोलने का मिलता है कैसे हो ता यह बिल्कुल नहीं इस मुखालते में बिल्कुल मत रही है और दि प्रताबगड की गलियों से राजयसभा के गलियारे तक का सफर कैसा रहा उसमें बीच में बहुत सारे नजमें आई बहुत सारे वाक्य हुए होंगे इन सब का कॉन्वसेशन चलेगा आज हमारे साथ बहुत सब आभी इस पॉड़कास में इमरान प्रताबगडी साहब है र प्रताब जिन्दगी में बहुत सारे लोग बहुत सारी प्लानिंग करते हैं प्लानिंग करके एक-एक कदम आगे बढ़ाते हैं मेरी जिन्दगी में सब कुछ बेतर्तीब सा था वालिद साहब चाहते थे कि मैं डॉक्तर बनूँ और इंटर्मीडियेट के दौरान मुझे स यह अपनी दुनिया है और वह दोर वह था कि जब शायरी और कविता करने वाले इंसान को समाज में माना जाता था कि मदलब यह तो गया हांते लड़का हांत से निकल घ्ल गया तो वहां पैसे नहीं थे तो हर माबाप सोचता है कि असका बेटा बेटा जो है वह इस्टेबल युनिवर्स्टी आगया पढ़ने के लिए वो जिंदगी एक बहुत टर्निंग पॉइंट था वाले साब नहीं भेजना चाहते थे तो कि मैं परिवाद में बड़ा था तो पिता जो है गाउं में आज भी बड़े बेटे को सोचते हैं कि हमारे आसपास रहे तो ज्यादा पहली बार शेहर बाहर निकल के आया तो वह बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट और फिर वहां आकर के बड़ा प्लेटफॉर्म जाहिसी वहां उसने अपको बदला ऐसा इंसान हाँ यकिनन इसमें कोई जो जो मैं चाहता था वो करने के लिए बड़ा कैन्वस मिला वहां अलग अलग तरह के competition होते थे पताचल लाइ डिवेट के competition होगा है ये पॉइट्री का competition होगा तो मैं पार्टिसिप्रेट करता था और बच्छों का भी जो बदलब साथ मिला अाथ के पढ़ने वाले लड़कों का लड़कियों का वह बहुत खुबसूरत था उन में literature था और चुकि उसी उनिवस्टी में फिराग गोरगपुरी, हरिवन्च रायबच्चन, महादेवी बर्मा, बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े लोग, बड़े लोग, सुरिकांत रिपाथी निराला, जिसके सीनेट हॉल में कभी आकर के फैज अहमत फैज ने नजमे पढ़ी हो तो वो सब बहत लुभाता था, वो जो बर्गत का एक पेड़ है, जो सिंबल है उस उनिवस्टी का, उसकी च्छाओं में बैठते थे तो, वहां बैठके जब हम अपने दोस्तों के साथ शायरी पे बात करते थे तो, ऐसा लगता था कि अंदर कुछ फील आ रहा है उन शायर चाना तक तो उस दौरान में हिंदी में कवताये लिखने लगा और हिंदी कवी-सम्मेलन के मन्चों पर सक्री हो गया, देश के जितने बड़े नाम हैं सब करीज़िक हो यह। वेदे आप अलाबाद यूनिवस्टी में 2008 में मैंने पास आउट किया उसके बाद कभी ऐसा जाने का मौका मिला नहीं जाना तो रहा फूब जाना रहा मैंने जर्नलिजम का डिप्लोमा किया वहां से वापस से और उसके बाद जो है लगाओ तो इसे पॉलिटिक्स में आने के रहा हमारे कुछ साथी हैं जो बिकलांग बच्ची की शादी कर्वाते हैं तो वह बहुत अच्छा काम है तो उससे मैं बहुत शुरुआती दिनों से जुड़ा हूँ तो अब तक 200 से ज्यादा बच्चे बच्ची बच्ची हम तमाम दोस्त करवा चुके हैं एक शिड़ा न प्रियाग इस्टेशन था गंगा जमुना लोग उसको प्रयाग ही बोलते हैं और वो हमेशा से प्रियाग राज था शहर इलहाबाद था अब सरकार को यह भी चुबा लेकिन इलहाबाद में पला बढ़ा इलहाबाद की गलियों में जिसने सांस ली है उसके लिए वो प्रिया जमाने में पोईट्री या शायर होना कोई बहुत फीजिबल ऑप्शन नहीं था करियर के लिए क्या वो चीज़ बदली है अब हम 2023 में हमी वो 2012-2013 आते आते बदला जब सोशल मीडिया हमारे हांत में आया मल्टी मीडिया मूबाइल हमारे हांत में आये तो वो चीज़ें ब होता गया इवेंट की तरह होता गया तो अच्छा हुआ मैं जब आया तो मुशायरों में बहुत कम पैसे थे कभी सम्मेलनों में तो फिर भी पैसा था ठोड़ा सरकारी स्पॉंसर्शिप मिल जाती है महुत तो हो या फिर नुमाईश के प्रगाम जोग परंपरा है देश में हिंदी पट्टी में खास तो वहां पैसे थे लेकिन मुशायरों में बहुत कम पैसे थे उसकी बनिस्बद बहुत कम पैसे थे जहां आप वॉली बूट से बुला करके किसी एक सिंगर को या किसी एक नित्यांगना को आप जो है वो 15-10 लाक रुपए दे रहे हैं वही कभी सम्मेलन का दस कभीयों का बजट भी जो है वह कभी सम्मेलन में तो दस तरह का टेस्ट दे रहे हैं तो इंटर्टेन्मेंट बहुत जाड़ा था इसमें लेकिन फिर भी पैसा कम था लेकिन हम लोगों के आने के बाद वो बढ़ा ठीक ठाक बढ़ा ठीक ठाक पैसे मिलने लगे जिन्दगी थोड़ी अच्छी हो गई बाक कुना बहुत बढ़ावा नहीं मिलता है हम ये बाकी चीजों में इतने फस जाते हैं जो की जरूरी है आपने कवीयों शायरों साहित्यकारों कलमकारों और अलग-अलग विधाओं से जूड़े वे आर्टिस्ट लोगों को प्रश्रे नहीं दे सकती उनके जीने, खाने, खा सामान नहीं मुहिया करा सकती, मुझे लगता है कि उस सरकार को सूचना चाहिए, ये उसके लिए अच्छा नहीं है, तो होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए, और मुझे आद है कि अखिले श्यादों ने 2016 में मुझे, उनकी सरकार ने मुझे अश्भार की एवाद दिया, मैं यंग्यस था, 29 साल की उम्रों में मुझे यश्भार की वाद मिला, इस्टेट का लिट्रेशर का सबसे बड़ा वाद बाना जाता है, अलग अलग क्षेत्रों में देते हैं, तो उसमें अच्छे पैसे थे, 11 लाख रुपए का पुरस्कार था, 50,000 रुपे पिंशन थी उसमें हर यश्भारती पाने वाले को, लेकिन उसके बाद आई भी सरकार ने, भाजपा की सरकार ने उबन कर दिया, तो मुझे कभी की भी लगता है कि हमारे पास बहुत सारे ऐसे कामों के लिए सरकारों के पास पैसा है, जो समाज पे कोई गहरा असर नहीं डालते हैं, ले पहाने हैं और बजट की कमी है, कुझे लगता है यह मिजाज बदलना चाहिए, अकसर लोग शायरों से कवियों से बहुत डरते हैं, और अगर वो पॉलिटिक्स में आया तो काफी डेडली कॉंबिनेशन है, तो यह पॉलिटिक्स का जो रास्ता चूज किया है, यह अचानक जो आइन नहीं करना चाहता था, यह भी एक बात, अच्छा, दरसल है क्या कि हम जब कवी सम्मेलन हम बैठते थे एक बात बड़ी हम कवी लोग, अकसर बहुत सारे कवी सीज को उधित करते थे, कवी और शायर समाज का इना है, और कोई नेता अगर रात बर कवी सम्मेलन मु इशारा होता था, उसमें देश के प्रधानमंति, देश के रास्टरपती बैठ के सुना करते थे, आज तो हालत है कि आप चार बंगती पढ़ दो तो आपके खिलाप ले करके फायार खड़े हैं लोग, मतलब बरदाश्त खतम हो गई सरकारों की, अपनी अलोजना सुनना ब पार्टी की तरफ से राज्यसभा में बेजे जाने की बात आई, तो खूब ख़बरें चली, मुझे भी मीडिया के जरीए पता चला कि आँम आदमी पार्टी मुझे राज्यसभा बेज रही है, तो मीडिया के जरीए ही पता चला, मैंने उस पे कोई कोशिश नहीं की, इन्होंने बातों बातों में कहा के इम्रान अच्छे लोगों की जरूरत है आईयो पॉलिटिक्स में आईयो बस अच्छी लगी बात चला आया पॉलिटिक्स में आज से आपके ताम ने वैठा किसरो और टेष अज उन्हां Loki से का मैंनौरियेटे डेपार्टमेंट हड़िवेध कर ओऊ अज siz बाती जैन है और मुसल्मान ने बनाया कि नहीं सिर्फ मुसल्मान कर रही है यह क्यों उस को भी बहुत कुछ दे रही है वो सरदारों को भी बहुत कुछ दे रही है लेकिन बीजएपी is पूरी राजनीती है उसके निशाने पर मुसल्मान नहीं हो तो उन्हें लगता है कि उनका जो ओड बैंक है वो सधता नहीं है चुकि उनके पास गिनाने के लिए काम नहीं है इसमें कोई दोरा नहीं मैं विपक्ष में हूँ मैं कॉंग्रेस का हूँ इसलिए बात नहीं कह रहा हूँ अगर आप किसी भाजपा के भी पढ़े लिखे नेता से बात करेंगे और उससे कहेंगे कि भाई चार पांच प्रमुक काम गिना दो जिससे इस देश की आम जनता के ज करनाटक में चुनावी टाइम में उनका विधाय कहता है कि क्रिश्चन के हाँ तोड़ देंगे तो तो यह जो राजनीती है भाजपा की वो दरसल इस देश की माइनॉर्टी के लिए खतरनाक है और वो उनको हमेशा वो ग्राउंड पे अपने वर्कर्स को मन बढ़ कर देते हैं जो उनके आनुशांगिक संगठने में बड़ा हिंदी का शब्द इस्तेमाल कर रहा हूँ जो आनुशांगिक संगठने उनको मन बढ़ कर देते हैं और जब वो मुसल्मानों को या क्रिश्चन को या जैनियों को बौध्धों को सिखों के खलाब कैंपेंच चलाते हैं स प्रधान मंत्री जी ऐसे ट्विटर हैंडल को फॉलो करते हैं आप इस तरह के तमाम जो सोशल मीडिया एकाउंट है आप उसमें देखेंगे तो उसमें लिखा रहता है कि प्राउडली फॉलोड बाई प्रामिनिस्टर तो ये चीज़े मनबढ करती हैं समाज के तपके को करते हैं और बाई तो मैं हमेशा ये सोचता रहा हूं कि मैं वही लिखूँगा जो मैं पढ़ सकूँगा चुपा के कुछ नहीं रखूँगा उसमें बहुत सारी कड़वी शायरी भी है जो बहुत सारे लोगों को कड़वा लगता है लेकिन मुझे लगता है कि डॉक्टर क काम है अच्छी दवाई देना वह अगर मरीज के लिए भैतर है तो कड़ी दवाई पीने में हर्ज नहीं होना चाहिए तो तो मैंने सरकार को आइना दिखाया तो उस आइना दिखाने में बहुत सारे लोगों को बुरा भी लगता है नाराज भी होते हैं प्रेम भी किया जाता हो पत्रकार हो वो शायर हो वो लेखक हो कमेडिया नहीं कर रहा हो हां वो हासिवेंगी में कोई बात कर रहा हो उसका काम ही है सत्ता के खलाब सत्ता को आइना दिखाना और सत्ता को भी चाहिए कि इन्हें इसे बरदाश्त करिए अगर आप नहीं बरदाश्त करते हैं तो इस भी किया उन्होंने परिवर्तन में परिवर्तन का मतलब अच्छा परिवर्तन नहीं दिख रहा है चीजें माहौल आप पत्रकार हैं आपके लिए बात कहना बहुत तो मुश्किल होगा लेकिन ये सच है कितने इस देश के पत्रकार हैं जो सची ग्राउंड की रिपोर्टिंग करने की वज़ा से जिन्होंने मुकदमे जेले जो जेल गए आप देखें वो मिजजापुर की उखटना याद होगी मिड़े मील के खिलाफ एक लोकल पत्रकार ने जिले में रिपोर्टिंग करता था खबर दिखा जी जेल गया और बाद में बचारे की कैंसर से मौत होगी स से प्रशन पूछ लिया भी रिसेंट कुछ महीने पहले उत्रप्रदेश की कैबिनेट फिनिस्टर हैं उनसे एक पत्रकार ने जो मतलब मैं यह कहूं कि विचारा गंचा वंचा भी उसने उसी रंग का डाल रखा था जिसको सरकार पसंद करती है लेकिन उसके सवाल सरकार को पसंद नहीं थे तो उसको जेल भीज़ दिया गया तो यह जो आप एक मैसेजिंग करते हैं कितने पत्रकार हैं जो एक वक्त बड़े पत्रकार माने जाते थे आज अपने घरों के यूटूब चैनल चला रहे हैं क्यों चला रहे हैं इसलिए क क्योंकि सरकारیں अपने जोद में या अपनी आलोचना करने वालों को जेल नहीं भेजा, अपनी आलोचना करने वालों को भी बरदाश्ट किया, और यह एक सुस्त लोकतंदर की जरूरत है, वो कल को हम आएंगे, तो हमारे उपर भी यह बात लागू होगी, कल को आने वाला कोई और भी आया, तो उस पर भी यह बात लागू होनी चाहिए, और समाज की जिम्मेदारी है कि यह बात लागू रहे सरकारों पर, अच्छा, जब हम इतनी बाते कर रहे हैं कि अब सरकार अब यह नहीं करें, how is Congress or solution, Congress solution कैसे बन के आएगी, क्योंकि पहले भी Congress का बहुत सालों तक राज था, साशन और उसके बाद लोगोंने बीजेवी को चूज किया, अब आप बोल रहे हैं, कई और भी बोलते होंगे, कई खुश भी हैं, कई नाखुश हैं, जो नाखुश हैं, उनको कैसे लगता कि Congress solution है, दिखें, Congress solution बनती जा रही है, आपको जो लोकतांत्रिक प्रणाली है, उसमें States प्रेट्स के election हैं, फिर सेंटर के election होता है, जो अभी हालिया दिनों के result है, अब आजाई है, तासा दासा result डेकलेर हुए है, इसलिए आपके चेरे पे भी घुशी दिख रही है, हमाचल अभी कुछ दिनों पहले हमाचल के result था, हमने वहां महबत की दुकान खोली, फिर हम क रनुवल कराएंगे, राजस्थान रनुवल कराएंगे, और फिर आगे महरास्टा आप आएंगे, तो महरास्टा में तो बुरी तरह से सूपड़ा साथ होगा, तो मैं बहुत राजनेतिक भाशा में बात नहीं कर रहा हूं क्योंकि ये इंटर्व्यू उस तरह का नहीं है, लेकिन ये सच है कि सुल्यूशन ऐसे ही बनता जाता है, जब भारत जोड़ो यात्रा शुरू हुई थी, तो देश में राहूल जी को लेकर कि भाजपा ने जो प्रोपेगंडा बनाया था, वो एक जटके में चार-पांच महीने में दोस्त हो गया, राहूल जी निकले, कु कि राहूल तो ऐसे, राहूल तो वैसे, सोनिया जी ऐसी, सोनिया जी वैसी, कॉंग्रेस तो ये है, कॉंग्रेस तो वो है, लेकिन जब लोगों ने, आप चुकि सोशल मीडिया है, मीडिया ने उन खबरों को कम दिखाया, उसके बाजू सोशल मीडिया के जरीए, वो खबरे तो राजकुमार साब अपने भाशनों में यही कहके संबोधित करते थे, याद होगा आपको, लेकिन लोगों ने देखा कि यार, वही राजकुमार, सडकों की धूल फाक रहा है, एक जूता, जूता भी नहीं बदल रहा है, एक टी-शर्ट, आप अन्जाजा लगा सकते हैं, जहां प्रधानवंत्री ने पहना ना, बदो की घड़ी पहनी ना, चश्मा महंगा पहन रहे ना, तो जिस देश में 80 करोंड लोग 5 किलो राशन पे जिंदगी गुजार रहे हैं, वहां प्रधानवंत्री अपनी महंगी ब्रांडिंग क्यों कर रहा है, क्योंकि वो उद्ध पतियों के करीब दिखना चाहता है, लेकिन हमारा नेता गरीबों के करीब दिखना चाहता है, उसके दिल में गरीबों के लिए प्यार है, तो वो गरीबों की तरह जिंदगी को बहुत सामाने तरीके से जीता है, उसकी गारियां बहुत महंगी नहीं है, उसके जूते महंग करता है ध्यान हटाता है आप सवाल पूछोगे के गैस सिलेंडर जो है वो 400 रूपे का मिलता था UPA2 के दौरान 1100 का कैसे मिलने लगा तो फिर स्मृति ईरानी जी एक प्रेस कॉंफेंस करके बताएंगी कि मैंने तो प्रियंका गाल्दी को जो है ना नमाज पढ़ते पे देखा अब आप गैस सिलेंडर पे बात मत करो आप बात करो नमाज पे भाई आप ये ध्यान भटकाने की इंतहा है ना आपको याद होगा रविशंकर प्रसाद जी विजय गोयल जी स्मृति ईरानी जी भाजपा के तमाम बड़े बड़े ने का प्याज की माला लटका के आलू की माला लटका के दिखें होंगे विजूल तो मोजूद है आपके पास आपके आर्काइब में रख ऊसकर लिए हम इस को लाने के लिए संजर्ष कर रहे हैं जहां उद्योकपति भी रहें गांग्रेस हमेश आएद बात बात के तो उसमयशकरकार संसध में इस करती है कि हम जो है असी करोन लोगों को पांच किलो राशन दे रहे हैं कहते हैं यह सी करोन का अंकड़ा कम क्यों नहीं हो रहा है भाई आज से तीन साल पहले 80 करोन को आप राशन दे रहे हैं फिर दो साल पहले भी 80 करोन को राशन दे रहे हैं फिर एक साल पहले भी इस बार भी आपने पारलेमेंट में का कि हम 80 करोन लोगों को राशन दे रहे हैं यह अगड़ा कम करिये हैं वो खुद कब से खरीदना चाल तो यह आपके पूरी अर्थव्यस्ता को चौपट करने की प्रक्रिया है इसकी जवाब दही तो सरकार की बननी चाहिए ना आप अभी मेंशन कर रहे थे कि नए ने शोरूम खुलने वाले हैं कही जगा रिन्यूवल होने वाला है इसकी बात करते हैं राजिस्तान एक काफी सेंसिटेव स्टेट माना जा रहा है काफी उथल पुथल चल रहा है काफी टाइम से एमपी हमने एक अपसेट देख लिया अल्रेडी बिकिस कंग्रेसी सरकार रफॉम होई और फिर वापस बीजेपी आ गया जो भी हुआ मतलब वो सबको पता है वो भी आर्काइव में है आपको क्या लगता है क्या इस बार नया होगा क्या डिफरेंट होगा क्या चीजे स्ट राइट टु हेल्थ का जो बिल है वो इस देश में पहला स्टेट है राजस्थान जहां वो लागू हुआ इस्तिती है कि आज लोग जह जह कार कर रहे हैं सरकार की कि आपको इलाज कराना है प्रीचीरण जीवी योजना इतनी शांदार योजना गय सिलिंडर 500 रुपए का भी तो यह सारे जो काम है हमारा काम हमें वापस ले आएगा अब रही सम्वेदन शील्टा की बाद तो हम एक लोगतांत्रिक दल है अगर हमारा कोई नेता जो है वो किसी चीज पर विरोध भी कर रहा है या आंदोलन भी कर रहा है तो ये स्वस्त तरीके से देखा जाए, इसमें भाजपा के लिए खुश होने के लिए क्या है, भाजपा का कौन सा चेहरा है जो सरकार से सवाल पूछ पा रहा है, चलिए अगर किसी बात पर हमारा ही नेता हमारी सरकार से सवाल पूछ रहा है, तो ये तो, मैं तो किसी लोगत किसी लोग कंत्र के लिए मैं इसे और अच्छा मानूगा लेकिन भाजपा के पास ऐसा कौन सा चेहरा है राजस्थान में जो खड़ा होकर के आज तक बिधान सभा से लेकर सड़क तक एक सवाल पूछ पा रहा है वसंदुरा राजे जी पूछ रही हो तो बताईए गजंदर स ठीक है अगर कॉंटक्रिक्ट भी बनता आपको लगता है कि दोनों को बीच पर मनमुटाव है तो दोनों में से कोई एक अगर आप यह सोचते है लेकिन तब भी कांगरेस तो कॉंग्रेस तो है देना उसकी जड में तोंग्रेस ही एह न सरकार तो कॉंग्रेस की है अब विधायक शेखने के कुछ नहीं है अब आये मद्यक्ष्ज पिछले आप कि नहीं तो हलिया एंगों मंद्य करते अभगदर न सीव है है भाजपा नेताओं कहलाज जोशी जैसा एक बड़े नेता के पुत्र जो है वो आकर के दीपक जोशी पाटी में आ गए ग्वालियर रीजन से कई बड़े नेता दिग्विजा सिंग जी के संपर्क में है कई बड़े नेता पूरी भाजपा वहां पे तीन भाजपा है एक शिवराज भाजपा एक महराज भाजपा नाराज भाजपा तो यह जो है ना यह जो है ना या आप लिखते बढ़िया हूं जो भी बोलो आप लिखते बहुत बढ़िया हूं तो भाजपा अपने उसमें दो बड़े नेता हैं और भीजा जी हर मंच पर कहते हैं कि कमलार जी मुख्यमंत्री होंगे तो वहां कोई मसला ही नहीं है तो हम और एक बड़ी बाद तीन राज्य जहां भाजपा ने लोक तंद्र को लूट के सरकार बनाई मढद़् परदेश, करनाटक और महरास्टरा, यह टीنا प्रमुकराज करनाटक के रिजल्ट आपके सामने है मढद़् परदेश का कुछ दिनबाद सामने हुआ और इन दोनों से जादा खतरनाक रिजल महरास्टर गाव और मैं महारास्टा से सांसद हूँ इसलिए मैं वहाँ की जमीन की नबज आपको बता रहा हूँ क्या कहते हैं जन्ता में बहुत गुस्ता है जिस तरह से शियुसेना को तोड़ा इन्होंने महाविकास अगाडी की शांदार सरकार जिसमें कोरोना के दौरान बहुत शांदार काम किया था उस सरकार को गिरा दिया गया कोविक के दौरान जिस तरह सरकार को तोड़ने की कोशिषें भाजपा करती रही उस सबसे जन्ता में बहुत नाराज किया लोगों को बुरा लगता हो गता होगा इस देश का ग्रिह मंत्री चुनावी भाशन में खड़ा होके कहता है कि करनाटक में भाजपा की सरकार नहीं आई तो दंगे होंगे और उधर मनीपुर में भाजपा की ही सरकार है लेकिन दंगे हो रहे हैं साथ से ज्यादा आधिकारी कांकड़े हैं कि लोग मारे गए हजारों लोग बिस्थापित हुए तो जनता पहले जो है ना इतने माध्यम नहीं थे आपकी बात पहुंचने का पहले यह था कि अख़बारों में छपा तो छपा नहीं छपा रास्टी मीडिया में आया नहीं आय मतला आपके दोरा नॉमिनेट की गई पूर्व सांसत मेरी कौम जी उन्हों ने वीडियो बना करके कहा कि मेरे मनीपूर को जलने से बचाई लेकिन तकलीफ होती है आज तक पुर्ण मंत्री और गिल्मंत्री जी का एक बयान मनीपूर आपका अपना राज्जा है ना तो उस पर सरकारे उथल पुथल हो गई है बरस्टाचार के खिलाफ सरकारे उथल पुथल हुई ना अन्ना जी बैठे जंतर मंतर पर राम लीला मेदान पर सरकारे उथल पुथल हो गई है आज यह कि 20,000 करोन रूपे एक शेल कंपनी के जरिये आए हैं देश का विपक्ष का सबसे बड़ा नेता जो है वो सवाल पूछ रहा है और सजा क्या मिल रही है आप डिस्क्वालिफाई करा दे रहे हैं आप सारा उसका भाषन इक्सपंच करा दे रहे हैं मैं तो बड़े सपने लेके पाल्लेमें में आया था मैं जहां मन्चों पे हूँ अहां कम से कम बोलने की नहीं देगा किसी सूरत आप तेज तरार है और दबे नहीं और बोल ले गए तो सभापती महोद है स्पीकर महोद है आपका भाषन एक्सपंच कर देंगे उसमें से तमाम शब्द हटा देंगे यार ये आप लब लोगों के क्यों सिलना चाहते हैं क्यों डरते हैं आप आप चलिए मैं तो पहली बार का सांसद है राहुल जी देश के विपक्ष के सबसे बड़े नेता है उन्होंने रास्त्रपदी के अभिवाशन पर लंबा सा भाषन दिया लोकसभा में मैं राज्यसभा में हूँ लेकिन फिर भी में उस दिन वह भाषन सुनने के लिए गैलरी मे जाके बैठा और मैंने अब राहुल जी को सुना वह शांदार बोले चालिस मिनिट के आसपास बोले आप को हैरत होगी आप वह मंगवाईये उनका वह भाषन आप यह पाएंगे के 50% से ज्यादा भाषन इक्सपंश कर दिया गया अगर आप इतना डिक्टेट करेंगे इतन कर देंगे पारल्यामिन की कारवाई पर तो यह तो बहुत मतलब अनूठा है भाई अच्छा अगर फ्रेंड एक चीज़ पूछना चाहता हो मालो मुझे तो कुछ भी नहीं पता क्या होता है राजयसभा के अंदर जब आप जाते हैं कि हर इंसान को एक टाइम दिया जाता ह तो आपको कुछ महीने नहीं पूरे पांच साल लोगों की गुदर जाते हैं समझने एक चैनने और तो सच्चा ही है कि समझने के लिए चाहिए हम लोग तो ऐसी दुनिया से आये थे कि जहां थोड़े बहुत समझे समझाए लोग थे तो बोलने का जुनून भी था जुनू लगाते हैं तो एकाथबार लोटरी के जरियर एकसप्ट हो जाता है और ऑस बिल पर पर पार्टी समय वाट करते है बार्टी को बુने करेगे नियर हक पथा वी देन सुन मुर जाए तो यह दों कॉन्स नियौड़ो तो पहला हक है जुनियर का बहुत बाद में नम्बर आ मतलब बातों से तंज अच्छे से कस्पा ए तो फिर तो क्या ही बुराई है तो तब आपके पाने के लिए आपको बड़े जतन करने पड़ते हैं बड़ी कोशिश करनी पड़ती है आपको लगातार लगाना पड़ेगा जीरो आवर इस्पेशल मेंशन यह सब करना पड़ेग एक अच्छा टाइम होता है जब private member, billiya private member resolution आता है, तो उसमें आपको चुकि वो Friday को आता है, то ज्याधा तार सांसत friday को अपने अपने घर निगले, तो बहत कम सांसत बचते हैं, तो आपकी अगर पसंद का विशे है तो आप तैयरी करके जाजिए, बोलने वाला कोई है नहीं तो तुरंत आप नाम देते हैं तो आपके 10-5 मिनिट बोलने के लिए मिल जाता है लेकिन मुझे जब मैं उनस्टी में आया तो उसी दौरान मेरे लाबाद उनस्टी के बच्चे जो है वो चार सो परसंट फीज बढ़ा दी गई थी तो उसको लेके 90 दिन से बहुत प्रोटेस चल रहा था तो मेरे पाफ बहुत सारे बच्चों के फोन आ रहे थे के अमरान भाई अब आप पार्लिमेंट पहुच गए हो एक तो मैं बहुत यंग हूँ तो अभी स्टूडेंट जैसा ही हूँ अभी सीखने की प्रक्विया में लेकिन मैं खुशनसीब हूँ और मैं शुक्र गुजार हूँ अपने नेता का राहुल गांधी जी का सोनिया जी का प्रियंका जी का खरगे साफ का कि मैं 34 साल के अमरों में राज्य सभा में आया और आने के बाद आप यंगेस्ट है राइट हम और रागहो रागहो चट्ड हमने उपरास्टपती महौदे से मिल करके कई बार गुजारिश की कि सर ये बच्चों का मुद्दा है ये आपने आद कि होगा कोविट के दौरान कोविट के बाद आफ्टर कोविट बहुत सारी हार्ड अटेक से मोते हो रही थी तो मैं एक दिन गया मैंने का नहीं सर तो स्पीकर भौदे भी आपकी बात कभी कभी सुन लेते हैं तो बुलने का मोका मिल जाता है तो मुझे तो मैं मानता हूं कि तीन सेशन गुजरे हैं पहला जो था वो तो ऐसे ही गुजर गया क्योंकि वो पुराने उपरास्टपती थे उनका विदाई समारो का सेशन था त तो मैं पार्लेमेंट था उस दोरान और मुझे खूब मौके मतलब मैंने निकाले मौके जीरो और लगाया, special mention लगाया, एक private member resolution में भी मौका मिल जया और यह जो तीसरा सेशन था इसमें किसी को मौका नहीं मिला क्योंकि हम अडानी के मुद्दे पे चर्चा करवाना चाहते सरकार ने एक भी दिन सरकार ने एक भी दिन ऐसा पहली बार हुआ कि सरकार ने एक भी दिन सदन नहीं चाहने दिया, अमूमन विपक्ष नहीं चलने लेका, अमूमन विपक्ष अपनी बात रखने के लिए नारे लगाता है या प्रोटेस्ट करता है, लेकिन पहली बार ऐसा हैं study उड्राइवा कि सदन चुरू होता था सब्तापक्ष습ि तमाम मंत्री और रप्तमाध जो सांसद सरकार के वो खड़े हो जाते थे और वह बहाने सी रहुल गांदीमाफी मंगो करो ये करो वह करो तो बंदकरा Bent कर दे थे सदन सदन तीन विरणर pond fort सगित हो जाता था हमारे कानों में बस एक सदा आती थी कि सदन कल तक के लिए सगित किया जाता है फिर हम बहार निकलते से तख्ती लेकर के मोदी अडानी भाई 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 देश में कर खाई मलाई यह नारे लगाते थे तो कुल मिला करके बड़ा रोचक रहा है तीन सेशन बड़ा तो अच्छा है यह जूड क्यों नहीं रहा है यह कईयों का सवाल है जूड़ा हुआ है आप देखिए मतलब मतलब अगर अगर आप यूपीए वन या यूपीए टू देखिए जिस हिसाब से कॉंगरेस के साथ बाकी पर्टिया भी जुड़ी हुई थी वो अब आपको कहीं नहीं लैकिंग दिखता है आपको जो लैकिंग दिखता है वो चुनाव आते आते आपको वो सही दिखेगा अभी जुड के क्या कर काम करेंगे और क्या करेंगे जहां चुनाव नहीं है आपको दिखते नहीं है मैं तो राजसभा में हूँ मैंने लोगसभा राजसभा की मीटिंग के दौरान लीडर आफ अपोजिशन के मतलब चैमबर में रोज जुड़ते थे हर दल उनीस उनीस दल अडानी के मुद्ब पर रोज जो है वो प्रोटेस्ट करते पर बहार निकल रहते हैं पाल्लेमेंट में आपको याद होगा हम पहले फ्लोर पर खड़े हो करके सारे सारे दल इसी को तो जुड़ना कहते हैं और जुड़ने की परिभाशा क्या है यह तो भाजपा बताती है कि नहीं आपस में लेकिन वो क्या करते हैं मीडिया के जरी यह बताते कि बिपक्ष जुड़ नहीं दा अरे भाई बिपक्ष प्रोटेस्ट कर रहा है पाल्लेमेंट में साथ में वाकाउट कर रहा है हर जगा जो है वो मीटिंग्स हो रही है उदर नितीज जी पता चला है उडिसा पहुंच र ब Glory ऐन गो हें हमारे सामने बात कर रहे हैं उडिसा कि सरकार को सूचनास सधान है कि हम जुड nervous चिटज यह से कही अगल चीए उडिलिया को है वह मेभा पता लगा एं उसके सूत्र पता लगाएं ख्रग साथ किसन से बात कि है आज राहुल जी से फोन पर किसने बात कि है, आज Sonia जी से कौन मिलके गया है, ममता बनरजी जी का statement जो है उसके मायने क्या है आखिलेश यादव जी के statement के मायने क्या है, ये खबरें देना तो मीडिया का काम है, मीडिया तो सिर्फ एक करन देती है कि विश्व विजाई अभियान पर निकले अरेंद्र मोधी जी इसके लाओ कोई कबर ही नहीं देती है अब जब मतलब भाजपा जीते तो विश्व विजयी मोधी जी का फोटो लगे हारे तो नडडा जी की फोटो लाके चिपका दो तो यह करती है भाई, कॉंग्रेस जीते तो राहुल जी की फोटो आपको उसमें नहीं दिखेगी, क्योंकि राहुल जी को लेके मैसे जाएगा कि राहुल जी की अगवाई में यह राहुल जी के नित्रुत में कॉंग्रेस इन इन जगहों पे जीत रही है, तब स्टेट के ने इतने सारी रहलियां, इतने सारे रोडशोव करने के बाद मोदी जी की पार्टी चुनाव हार जाए, तो उसकी जिम्मेदार मोदी जी नहीं है, आप अगर मैं उस दिन तो डिवेट जिसने रिजल्ट आ रहा था, मैं डिवेट में था, कही मतलब आप यह कह दो कि नहीं हार हम करें तो बोलें क्या, हम करें तो करें क्या, क्या ही करें, बताइए ना, कॉमीडी वामीडी फॉलू करते हो, यह काफी एक पॉपुलर कॉमीडीन है, उनके आगे पीछे यह जो आपने लाइन बोली है, उलगती है, साहित्य संगीत, कला विहीन, साक्षात, पशू, पिर आप जो है, आप इंसान है, लेकि राहुल गांदी को पसंद क्यों करता हूं, राजनीती में क्यों आया, राहुल से आप जब मिलेंगे, राहुल आपको राजनेता से ज्यादा यह एहसास दिलाएंगे, कि वह एक अच्छे इंसान है, वो आप से बात करेंगे, साहित् लगाई जाए कि भाजपा के कौन से नेता को जेल भेजा जाए या फिर कौन सा तिकडम ऐसा किया जाए कि बथ हमारी पार्टी जीत ही जाए रहुल गांधी जी आप से आपने इंसानियत बची रहने देना चाहते है राजनी की ज्वाइन करने के बाद आपको मशीन नहीं बन कितने डेलिकेटेटेड हैं एलेक्शन के लिए लेकिन एक पक्ष तो यह भी कहा रहने आप सिफ चुनावी मशीन है आप करनाटक में खड़े हो के रेलियां कर रहे हैं और मनीपु धूंधू करके जल रहा है आपके प्रास्ट्री अध्धक्षि नडदा जी ने कहा था और थैंक गॉड प्लीज नंबर में आप किसी वाटसप ग्रूप में नहीं है तो मैं गुड़ मॉर्निंग आ जाते परिवार के उसी से परिशान हो गया हूँ आप सोचों मैं विपक्ष में हूँ मुझ तक वह मैंसे आया पलटके अब मीडिया में हो आप तो चानी नहीं हो कि यह टेक्ट निउच है लेकिन बड़ मीम के लिए वड़िया गॉंटेंट है वो बचारों को क्या पता कि यह मीम है कि क्या है यह लेकिन मनीपुर जल रहा है वहां के युद्धवी और वहां के जो दो मतलब साथ रहने वाली कमिनिटी आपस में लड़ रही है आपकी सरकार है आप क्यों नहीं फोन करके हालाग बहतर करवा दे रहें यह सवाल कौन पूछेगा मुझे को बिजय पीव्याला मिलें जरूर मनसे जरूर यह सवाल पूछेए कि कोई काइदेगा बिजय पीव्याला आप शुमिले और आप एस पूछें लेकिन पूछेगा जुरूर वरना तो लोग बस यह पूछते हैं कि आम चूसकर खाते ओ या काटकर खाते हो वरना यह सवाल करते हैं कि मोदी जी कौन सा टॉनिक लेते हो, मोदी जी आप खाते क्या है, मोदी जी आप पर्स में क्या रखते हैं, पैसा या नहीं, यह सवाल है, मतलब यह पत्रकारिता है, मैंने तो जर्नलिजम किया है, यह तो शुद्ध रूप से तीत पत्रकारिता है, श्वेद पत्तरकारी था तो नहीं है, सही बाती है, क्या लगता है, चौविस में क्या होने वाला है, एक दम दिल पे हाथ रखे, एक दम वहाथ रखे, जो यह अच्छे दिन लाने का वादा करके थे, वो बहतर दिन, अच्छे दिन, यूपिय लेकर के आएगी, इनके बसका मेहँआ ही कम होगी, हमारा दार, जहां-जहां ओमारी सरकार है, हम कम कर रहे हैं, तो अज्क यह 500 का सेंस सिलेंडर आपको क्म नहीं लग रहे है, तो सिलेंडर या पैट्रोल मुझे कई वार एक पॉंट हमीश्य है, हमीचा यह लगता है कि किसी बी सरकार को अपने में बोज नहीं लेना चाहिए अगर वो 800 का आता और आप 500 दे रहें 300 सबसेडी वो कहीं न कहीं प्रॉबलम है महत्वपूर्ण बात है कि अगर आता हो तो कच्छे तेल की कीमत आप बहुत कम है ना जब बहुत महंगा था यू पीए के समय में कच्छे तेल की कीमत महगी थी तब हम सस्ता तेल बेंचते हैं आज कच्छे तेल की कीमत सथी है लेकिन पेट्रोल और डीजल जो है वो दुगने रेट पे सरकार बेंच रही तो इसका मतलब आप अपने वजा तेल कमपणियों के जो मालिक हैं गैस कमपण जिन एयरलाइन्स के टिकेट जो है नऄ दिली से बंभै याँ ऑटीट पांच हजार करा होगा 6 जार में मिल जाता था क्या हजार में ने ग्यारासो रुपए के टिकेट दिली से मुंभै का ग्यारासो रुपए का और सम्मेलन मुषारा पढ ने गया हूं आज कितना है आज अभी आप तेखें दस दिन बाद का भी टिकेट आपको 10,000 के उपर का मिलेगा डिवालिया हो जा रही है एर इंडिया बिग गई गो एर अभी गो एर दिवालिया हो गया इस पाइस जेट भी लगपग उसी कगार पर है और जेट एर वेज खतम हो गया तो आपने तो जो है मतलब क्या अच्छा किया अगर मैं इस सरकार से पूछो कि क्या अच्छा किया तो आप भी बहुत अच्छा कोई चीज तो होगी BJP की जो पसंद होगी in general कोई एक नेता होगा जिनको चली मैं नहीं बोलता हूँ कि उनके काम पसंद होगे बर in general लगता है कि अच्छा है कोई दोरा नहीं कि BJP में कही कॉंग्रेज से गह जेनेता अच्छे हैं अच्छा एक शीत बता हूँ वो जब सेंटर लाग में बैठते हैं तो बड़ी अच्छी सी बात करते हैं और यह कहते हैं कि हम भी उप गए हैं लेकिन क्या करें पार्टी में हैं तो अच्छी दोरानी है मैं यह नहीं कहता कि सब खराब ही हैं लेकिन अब वो पार्टी में हैं तो ठीक है ठीक है लास्ट कप कुछ लिखा था टाइम मलता है अब मतलब आप बीजी स्केडियूल रहता है तो जवाब देही जो थी ना उस ओर्डियंस के प्रतीव तो जाते थे जो रोज कुछ ना कुछ नया लिखना है अब यह है कि अच्छी चात्र की तरह सुब दस बजे ते आ जाना है और साड़े तस बजे पार्लेमेंट पहुंचना है शाम में अच्छी जीज़ है आप उतने सीरियसली देख रहे हैं बहुत सारे लोग कंपलें करते हैं कई एक दिन अप्सेंट रहा हूं और वह भी तब जब हम भारत जोड़ो यात्रा के समापन में कश्मीर में थे और सारी फ्लाइट्स कैंसिल हो गई तो सेशन उस दिन शुडू हो रहा था तो नहीं आ सका तो मैं आज तक सिर्फ एक हाजिरी मेरी जो है वो अप्सेंट होई है दूसरी बात मैं मैं जाता हूं घ्वाउस्ट पूरा बैटता हूं सब को सुन्ता हूं और प्रिपेर कर जाते हो आँ है हैं मैं मुझे जिल विश्म पर बात करना है मैं कोशिश करता हूं कि उनके फैक्स लेकर के जाऊं बादी तो कर नहीं सकते आप आपको बहुत बाठी ज्यादा तर नेता तो लफाजी ही करते हैं, मन्त्री तक लफाजी करते हैं, फैक्ट्स के साथ बात नहीं करते, डेटा नहीं देना चाहते है, मतलब यह मैं ऐसे सांसद यह बात कह रहा हूं, कि कई मंद आप मेंबर आ पारलिमेंट क्वेस्शन्स लगाते हैं जिनका जवाब जो है वो पारलिमेंट के अंदर देना पड़ता है मंत्री को उसमें भी हिला हवाली है पहले जवाब दे ही होती थी आज गाओं में बैठा हुआ एक रखते हैं अगर हमारा मुद्ध पारलिय उठाया आज तक मिनिस्ट्री मतलब दिस होता ना कि एक होता है कि कान पे जूना रेंगना तो ये मिनिस्ट्री और मंत्रालें से जुड़े नेता उनको लगता है यह थी कि आप चीकते चला के रहो जंतर मंतर पर बेटियां बैठी है तो बैठी रहे नारा लगेगा कि बेटी कि जब सरकार गठित हुई थी दोजार चोदा में तो सरकार के बड़े मंत्री ने कहा था कि हमारी सरकारों में स्टीफे नहीं होते है कि मैं नाम नहीं लूगा नहीं आप जान जाएगे कि मैं राजना सिंगी की बात पर भी बहतर इंसान है तो उन्होंने ये बात कही थी त तो आप ये कह रहे हैं कि पहले जांच होगी फिर सब कुछ कारवाई होगी आपके उपर अभी यह आरोप लगता तो पहले आप जेल में होते फिर जांच होती तो इस सरकार ने मतलब खास आदमी और आम आदमी के बीच में कितना गयब भद्या है अडानी के मुद्य की जा कुछ आइए पाल्यामेंड में बैटके आप ऐसे माथा पीट लेते हैं कि भाई क्या जवाब दे रहें मैंने एक क्वेस्चन लगाया उसके जवाब में जो ग्रीराज्य मंत्री थे वो खड़े पुले आप डेटा जो है एंसी आर्वी से ले ली ते लाई तो भाई फिर प अगर आप सरकार पाल्यमेंट को हलके में लेने लगेगी तो लोक्तंत्र बचेगा क्या एक तरफ तो आप 20,000 करोन करके बड़ी भारी संसद बना रहे हैं और जो पुरानी संसद उसको हलके में ले रहे हैं नए संसद को देखा तो देखूगा ही मैं तो नजरे अजरे अव आपके जो फैंस देख रहे होंगे इस इंटर्व्यू को इस कॉन्वरसेशन को उनके लिए कोई ऐसी शायरी जो शायद अभी जुबा पे हो और देश के हालात को बया करें देखें मैं बहुत दिन बाद अभी मुशायरे में जा रहा हूं इस किस तारिक को बहुत दिन अब बड़ा हजीब लगे ना स्टेज जाने के बाद अचानक से एंपी बन गए और स्टेज बजा रहे हैं मैं अजीब लगेगा यहां तो लोग फिर से जाकर के मतलब रिल्वे स्टेशन पर खड़े होकर किसी को चाय पिलाना शूरू करें तो उन्हें अजीब लगेगा अब ही तक एकदम कॉवन निसान थे अचानक से एंपी बन गए यहीं लगा कि मैं मतलब इस चीज को लोग बहुत सारे लोग यहीं सोचते होंगे नहीं मैं प्रोटोकॉल फॉलो नहीं करता मैं खुद गाड़ी चला क्ली घूमता हूं किसी लुटियन में कहीं जाना वहां इस तक नहीं जाता हूं कि मैं खुद गाड़ी चलाओं लोग टीशिट पहन के निकल जाता हूं अमूमन जहां जिन शॉपस पर जा कर के कुछ खाना रहता था आज भी जाता हूं वही चाय पीता हूं तो कि अच्छी चीज बदला दिवाने थे धिवाने ही रहें रहें तो ये बात जल्दी कोई बोलेगा नहीं कभी अशोक साहिल का एक शेर था कि गमों की आँच में भी मुस्करा कर चलना पड़ता है ये दुनिया है यहां चेहरा सजा कर चलना पड़ता है और सियासत साजिशों का एक ऐसा जाल है जिसमें कई चालों को खुद से भी छुपा कर चलना पड़ता है तो वो जो सियासत साजिशों का जाल कभी बुद्धिसेन शर्मा ने कहा था यार सियासत की गलियों में मत जाना नागन अपने बच्चों को खा जाती है तो मैं तो ये शेर सुन सुन के बड़ा हुआ था तो बड़ा डर भी था कि यह मत अब कैसी साजिशें कैसी साजिशों का जाल आने के बाद लगा कि नहीं होती भी है ऐसी नहीं है मतलब लोग माला पहना के गरदन कैसे गरदन दवोज लेते हैं तो होता है ऐसा लेकिन उसके बावजूद मुझे लगता है क्यार कुछ प्रतिशत अपने अंदर की रशनात मकता अपनी क्रियेटिविटी अपना आर्ट और लगाओ अपना जमीन से उसको मत खत्म करो मतलब आसमान में उडो लेकिन जमीन पर चलो तो फिसल मत जाओ पत्रीली जमीन हो या फिर गीली जमीन हो या फिर संग मर्मर हो मतलब उसके यह नहीं लगना चाहिए कि आप खिसल रहा है हम 2023 में बैटे हैं 2024 election के पहले कोशिश करूँगा वापस से एक वर आपको परिशान करो इंटर्व्यू लूँ तब इसी बात पर कि सत्ता का मोह कितना और सरके ऊपर चड़ा है कि आप वापस आज भी कॉमन इंसान हैं कि नहीं है तो आपका नाम बड़ा आबीर आबीर आपका नाम बड़ा पता यूनिक है मैं यह चाहूँगा कि आप 2024 में हमारी सरकार बंजया उसके बाद हम से इंटर्वी जिए तब आप लीजेगा तो तब भी आपको लगेगा कि हम नहीं बड़े तब आप लीजेगा मैं अपने दर्शकों से भी कह रहा हूँ कि जिस दिन आपको यह लगे कि अगर आपको लगे कि जो मैं मूल रूप से जो इम्रान था मैं मैं कहता हूँ कि मैं भारत का इम्रान हूँ तो जो मेरा मूल था वो कभी बदला दिखे तो आप मेरा गिरेबान पकड़ लेना कि नहीं इम्रान तुम ऐसे थे और तुम बदल गए मैं नहीं बद दूँगा ये ये वो शाहिद जमाल का छेर है बड़ा चाखा के जो भी मिलता है उसी को देखने लगता हूँ मैं क्या करूँ मजबूरियां है गाओं से आया हूँ मैं और मैं तेरे साहिल पे आया था कि देखू तेरा जर्फ ऐ समंदर किसने तुझसे कह दिया प्यासा हुम मतलब मतलब सियासत के इतने दबाओं में आगया हूँ कि अब मैं नहीं रह गया मेरे अंदर का रफ्ति भर भी मतलब ुमें करना चाहता हूँ वो नहीं कर पा रहा हूं ठोड़ दूंगा सियासत सियासद वाली जलेवी है जो आसानी से नहीं छूड़ती है हम इलहबाद में पले बढ़े हैं वहां नाच्ता ही जलेवी का सुबेशाम करके थे मतलब जलेवी दही के साथ तो मतलब ये ये मित्या है ये भ्रहम है आप छोड़ने पे आने तो आप मतलब दिल ऐसा की सीधे की जूते भी बढ़ों के और जिद ऐसी की खुद ताज उठा कर नहीं पहना तो आप देखिए जो साहिते से जुड़ा वेक्ती है किसी भी आर्ट से जुड़ा वेक्ती है वो एक वक्त के बाद जो है ना फिर वो नहीं बरदाश दिल सकता है वो साजिशों में जब उसे लग बदलाओ भी बहुत बड़ा बदलाओ मैं उसको करीब से देख रहा हूं इसले बात कर रहा हूं तो हम किसी मुख्यमंत्री से मिलते हैं अपने राज्यों के यहां हमारी कोलिबरेशन में सरकारे हैं हम उनसे सौ काम नहीं करा सकते लेकिन अगर हमने एक काम भी बुन्यादी करवा लिया तो वो एक काम जो है वो लाखों करों लोगों की जिन्दगियों पर असर डालता है तो यह कैन्वस ऐसा है कि यहां रहकर के आप एक काम करा ले जाओं तो आप यकीन करें कि आप जिन्दगी पर आपको इस अंतुस्टी रहेगी कि आप मंचों पर खड़े हो कर कि पूरी जिन्दगी जितना कुछ करते उसका मतलब उसको जमीन पर उतार के तेखिए रहुल जी ने मुझसे एक बार यह बात कही थी कि जो नजमे तुम मंचों पर पढ़ते हो उसके हल निकालने की कोशिश करो उसका हल सियासत से निकले और यही वो बात थी जिसने मतलब उसके बात ब चारा ज्मी गहां पर आप के आपको मूल रूप से तीन चीज़े मिलती है पैंसा ताकत और लोग को प्रियता यही तीन चीज़ें है इनके लिए लोग राजनीती में अमूमन आते हैं घे नहा अम ज़िसे फकीर लोग तो पैसा थीक ए तनकहा मिल जारी है जो तो भी खर्च हो जाती है यार दोस्तों के dais तंपा तो पैसे कमाने लो न हई गया। दो छीजे पहले से मिली हुही क्या आपको पैसे यहां से झाएप देदे लら के दोस्तों के चाहे के पैसelsonों झाइज जहां देते है ? आप पहले भी देता था अब नहीं देंगे तो और लाना थे भाई अब तो लगेगा कि नहीं आप तो बिलकुल अन्याय कर दोड़ा कि मतलब अब इज़त आदा देते हैं कि वैसे हैं जैसे दोस्त होते हैं सबके अपयोधन कि छिसने मेरे पुराने दोस्ताइश करते हैं नहीं संसच जी कहते हैं तो मैं अब पिर शुटायर के चेहते हैं तो मैं और दोस्त कि असे मतलब अपनी लिए सांसच को मतलब उस्तों कभी मेरे दोस्त जो बहुत सारय हम का kids!' उनको लगेगा कि मैं अपने दोस्त को बिठा के गाड़ी चलाओं तो मेरे प्रोटोकॉल के खलाब मैं तो कोशिश करता हूं कि नहीं भाई यार मैं गाड़ी चलाओं तुम बैठो मैं मतला अमूमन मेरे कई सारे दोस्ते हैं जो साथ में मैं ड्राइबर रखने का बहुत बढ़ जिससे खयाल नमिलता हो तो वो लगता है कि कोई रोबोट बैठके गाड़ी चला रहा है और हर समय आपको जागुरूक रहना पड़ता है वो ब्रेक मारता है तो आप भी जो है लगता है कि आप भी ब्रेक ही मार रहा है तो मुझे मैं डुनिया ही ऐसी हो गए है मैं सियासे ही नहीं ही हूय यह साथ सारे शेत्र जहां पर चका चौंद है जहां पर गलैमर है सियासत भी हमारी च्छारी दुनिया प्रतिमिंऻ कुछ कहीं हाब है आपने बोली प्रपी जिन्द, अक्स, अख्स, वह भाई, फिल्म आई थी एक काफी पॉपुलर, चलिए इंशालला आपके जो खयाल हैं वो और लोगों तक पहुंचें, आप लोगों में और लोगप्रिय हो, आपका काम बोले, और दो हजार चौवेस में जो आप ड्रीम कर कि आपकी सरकार बनेगी, वो उपरवाला पूरी करें, मैं सरकार बनने के बाद, अगर बनी तो उसके बाद, नहीं बनी, तो भी उसके बाद, आपका वापस से इंट्रव्यू नूमा, बहुत दिन बाद, किसी ने ऐसा इंट्रव्यू किया जहां, राजनीती से जाड़ा ज कभी अशोक साहिल का एक शेर था कि गंबो की आँच में भी मुस्करा कर चलना पड़ता है, यह दुनिया है यहां चेहरा सजा कर चलना पड़ता है, और सियासत साजिशों का एक ऐसा जाल है जिसमें, कही चालों को खुद से भी छुपा कर चलना पड़ता है, अकसर लोग श कि यह मेरी दुनिया नहीं है कि इसे हम उसी उनिवस्टी में फिराग गोरकपुरी घ्रिवन शराय बच्चन महादेवी बर्मा बड़ी लगी से बड़े लोग बड़ी बड़ा नाम सुरीकांत्रि पाथि निराला जिसके सीनेट हॉल में कभी आकरके फैज इहमत फैज ने मैं सियासत बदलने आया हूँ सियासत की वज़ा से खुद को बदलने का जिस दिन मुझे डर लगेगा उस दिन छोड़ दूगा सियासत एक परंपरा रही है लाल किले का जो मुशारा होता था उसमें देश के प्रधान मंत्री देश के रास्तरपती बैठके सुना करते था आज तो हालत है कि आप चार पंक्ती पढ़ दो तो आपके खिलाप ले करके फायार खड़े हैं लोग लेकिन भाजपा के पास ऐसा कौन सा चेहरा है राजस्थान में जो खड़ा होकर कि आज तक विधान सभा से लेके सड़क तक एक सवाल पूछ पा रहा है वसंदुरा राजे जी पूछ रही हूं तो बताइए गजंदर सिंग शेखावज जी खुदी फंसे हुए हैं अब आ मतलब आप ये कह दो कि नहीं हार तो मोदी जी की हार है तो मतलब कई एंकर तो ऐसे मतलब रियक्ट करते हैं किसे लगता है कि आपने उनके पारिवारिक किसी बुजर्ग सदस्य के बारे में ऐसी बात बोल दी तो बड़ा मतलब बड़ा क्या ही बोले हम बोले तो बोले क्या हम करें तो क्या ही करें बताइए ना आपके राष्टी अध्यक्ष नडदा जी ने कहा था और वाटसप पे ये मेसिज बहुत सर्कुलेट किया गया था कि मोदी जी के एक फोन कॉल ने युक्रेन का युद्ध रुकवा दिया युक्रेन और रसिया का आपको तक भी पहुंच आपको अपना वक्त चीनना पड़ेगा सियासत वाली जलेवी है जो आसानी से नहीं चूड़ती मेरे पुराने दोस्त जब मुझे सांसत जी कहते हैं या MP साहब कहते हैं तो मुझे बहुत बुरा लगता है क्या यारे मना फाल्तू की बात है मैं इम्रांस में आरा इंगर की क्लाई गलьे और से राज यसभा के गल्यारे तक का सफर कैसा रहा उसमें बूछ सारे नजमें आी बहुत सारे वाक्य हूए होंगे इन सबका कॉनसेशन चलेगा आज हमारी साहट बहुत सब भावी पॉड्कास में इम्रान प्रताबगर के रहने प्रताब गड़ के रहने वाले हैं कैसा हुआ जिन्दगी का सिलसला कैसे शुरू हुआ प्रताब गड़ के कुछ किस्ते बता दिए वहां से शुरुवात करते हैं तरसलब बहुत सारे लोग बहुत सारी प्लानिंग करते हैं प्लानिंग करके एक-एक कदम आगे बढ़ाते हैं मेरी जिंदगी में सब कुछ बेतर्तीब सा था वालिद साहब चाहते थे कि मैं डॉक्टर बनूँ और इंटर्मीडियेट के दौरान मुझे समझ मैं कि ये मेरी दुनिया नहीं है क्योंकि मैटक नहीं काट पाएंगे इसलिए हाँ मतलब अंदर से लगा कि मुझे शायरी पसंद है मैं मुशारों में कभी से महिलनों में जाता था सुनने के लिए तो लगता था कि ये अपनी दुनिया है और वो दौर वो था कि जब शायरी और कविता करने वाले इंसान को समाज में माना जाता था कि मतलब ये तो गया हाथ से लड़का हाथ से निकल गया तो वहां पैसे नहीं थे तो हर माबाप सोचता है कि उसका बेटा इस्टेबलिश हो जिंदगी में काम्याब हो तो उन्हें ये लगता था कि काम्याबी वाली दुनिया तो ये नहीं थिर मैंने थोड़ा सा घर में जिसको कहते है ने कि थोड़ी बगावत की और इलहबाद की आगया पढ़ने के लिए वो जिंदगी एक बहुत टैनिंग पॉइंट था वालिद साब नहीं भेजना चाहते थे तो कि मैं परिवार में बड़ा था तो पिता जो है गाउं में आज भी बड़े बेटे को सोचते हैं कि हमारे आसपास रहे तो ज्यादा अच्छा है इलह करने के लिए बड़ा कैन्वस मिला वहां लिटरी महौल था अलग अलग तरह के कंप्टिशन होते थे पता चला है डिवेट के कंप्टिशन हो रहा है तो मैं उसमें पार्टिसिपेट करता था और बच्छों का भी एक जो मतलब साथ मिला साथ के पढ़ने वाले लड़कों क लड़कियों का वो बहुत खुबसूरत था उनमें लिटरेचर था और चुकि उसी उनिविश्टी में फिराग बोरकफुरी 是 लाया बक्चन महा देवी बर्मा बड़े लोग बड़े लोग सुरी कांठरेपाथिन निराला जिसके सीनेट हॉल में कभी आकर के फैस्थ एहम तो ऐसा लगता था कि अंदर कुछ फील आ रहा है उन शायरों वाला तो उसने चेंज कर दिया फिर मुशायरों में सक्री हुआ कवी सम्मेलनों मैं हिंदी लिटरेचर का स्टुडेंट हूँ तो मैंने पोस्ट केशन हिंदी लिटरेचर से किया परासना तक तो उस दौरान मैं हिंदी में कवी ताइं लिखने लगा और हिंदी कवी सम्मेलन के मन्चों पर सक्री हो गया देश के जितने बड़े नाम हैं सब के साथ कवी सम्मेलनों में जाना सुरेंट शर्माजी, हरियों पवार, कुमार विश्वास और ये सब सारे लोग कवी सम्मेलनों में बड़े नाम थे, उनके साथ कवी सम्मेलनों में जाता था फिर वहां की दुनिया में ठिक ठाक नाम अपना भी बना लिया थोड़े पैसे आने लगे तो परिवार को लगा कि नी ठीक है अपनी मरजी का कर रहा है तो कर रहा है लास्ट कब गएते हैं अलावाद यूनिवर्सटी में दो हजार आठ में मैंने पांसा उठकिया उसके बाद कभी ऐसा जाने का मौका में जाना तो रहा खूब जाना रहा मैंने जनलिजम का डिप्लोमा किया वहां से वापस से और उसके बाद जो है लगाउत हुई बड़ इसे पॉलिटिक्स में आने के बाद कभी ऐसा मौका पड़ा कि कभी जाके बस बले आदे हिंटे के लिए पंदर मेंट के लिए जाके बस वो गलियों को देख के आए किया रहे यार अभी में बनने के बाद एक बार इलहाबाद गया था चुकि एक प्रगाम होता है हमारे वो उसको लीड करते हैं तो उस कारिक्रम में इस साल में गया तो वो सारी गलियां वो चौबारे सभी आता है नाम बदल गया है लेकिन शेहर का नाम जो है वो देखिए प्रियाग राज तो वो हमेशा से था प्रियाग राज स्टेशन था प्रियाग स्टेशन था गंगा ज में पला बढ़ा इलहाबाद की गलियों में जिसने सांस ली है उसके लिए वो प्रियाग राज इलहाबाद रहेगा हमेशा इसमें कोई दोरा निक साही बात है तो वो चीजें बदली शुरू में पैसे नहीं थे 2000 रुपए भी 1000 रुपए मुझे याद है मैंने पहला कवी सम्मेलन पढ़ा था मुझे 100 रुपए मान दे या मिला था लेकिन बाद में खूब पैसे आते गए वो मुशारा और कवी सम्मेलन ने शो की तरह होता गया अधाईश के प्रगाम देश में, अधि पटि में हात तो वहाँ पैसे थे. लेकिन मुशारों में बहुत कम पैसे थे, उसकी बनिस्बद बहुत कम मैसे थे, जहां आप वॉलीबुट से बुला करके किसी एक सिंगर को या किसी एक निर्तयाँगना को आप जो है वो 15-10 तो आप अंदाज लगा सकते हैं अंतर कितना था जबकि आप देखें तो entertainment कई अलग अलग विधाओं में एक दस पोईट हैं तो दस तरह का टेस्ट जो है वो दे रहे हैं तो entertainment बहुत ज्यादा था इसमें लेकिन फिर भी पैसा कम था लेकिन हम लोग के आने के बाद वो बढ़ा ठीक ठाक बढ़ा ठीक ठाक पैसे मिलने लगे जिन्दगी थोड़ी अच्छी हो गई बाकी शायरों के लिए भी अच्छा हुआ के हम लोग थोड़ा हमें समाज को भी थोड़ा सा इस चीज़ के लिए जागरूप करना पड़ेगा और जो समाज जो सरकार अपने कवियों शायरों साहित्यकारों कलमकारों और अलग अलग विदाओं से जूड़े वे आर्टिस्ट लोगों को प्रश्रे नहीं दे सकती उनके जीने खाने का साम समान नहीं मुहिया करा सकती मुझे लगता है कि उस सरकार को सूचना चाहिए ये उसके लिए अच्छा नहीं है तो होना चाहिए बिलकुल होना चाहिए और मुझे आद है कि अखिले श्यादों ने 2016 में मुझे उनकी सरकार ने मुझे अश्भार की एवाद दिया मैं यंग् पचास हजार रुपए पिंशन थी उसमें हर यश्भारती पाने वाले को लेकिन उसके बाद आई भी सरकार ने भाजपा की सरकार ने उबन कर दिया तो मुझे कभी कि भी लगता है कि हमारे पास बहुत सारे ऐसे कामों के लिए सरकारों के पास पैसा है जो समाज पे कोई गहरा असर ने डालते हैं लेकिन उसी समाज का एक साहित्यकार या कलमकार या किसी भी विधा से जुड़ा हुआ आर्टिस्ट जो समाज पे गहरा असर डालता है, समाज का आइना होता है, उसको देना होता है जब चार पैसा, तो सरकार के पास सो तरह के बहाने हैं और बजट की कमी हैं. मुझे लगता है ये मिज़ाज बदलना चाहिए. अकसर लोग शायरों से कवियों से बहुत डरते हैं. और अगर वो पॉलिटिक्स में आ जा जा तो काफी डेडली कॉम्बिनेशन हैं. तो यह पॉलिटिक्स का जो रास्ता चूज किया है, यह अचानक से कहां से आ गया है और मतलब शुरुवात कैसे हुई? मुझे याद है बहुत पहले की बात है, आप आप भी पार्टी जोइन करने वाले थे यह भी बाते चलने थी, सपा भी जोइन करने वाले थे यह भी बात चलने थी, यह सब बाते थी, बाते हैं बातों का क्या, मैं राजिली थी जोईन नहीं करना चाहता था यह भी एक बात दरतल है क्या कि हम जब कवी सम्मेलन हम बैठते थे बात बड़ी हम कवी लोग अक्सर बहुत सारे कवी सीज को उद्धित करते थे कवी और शायर समाज का आइना है और कोई नेता अगर रात भर कवी सम्मेलन मुशारा सुनते हुए बैठा रह गया तो उसके मजे भी खूब ल आज तो हालत है कि आप चार पंगती पढ़ दो तो आपके खिलाफ ले करके फाइयार खड़े हैं लोग मतलब बरदाश्ट खतम हो गई सरकारों की अपने अपनी आलोचना सुनना बंद कर दिया सरकारों यह किसी भी स्वस्त समाज के लिए अच्छा नहीं स्वस्त लोक्तं लोगों अच्छा जाने की बात आई तो खूब ख़ब चली मुझे भी मीडिया के जरीए पता चला कि आम आदमी पार्टी मुझे राज़स्वा भेज रही है तो मीडिया के जरीए ही पता चला मैंने उस पर कोई कोशिश नहीं कि मैरी मुझे लगता था कि यह दुनिया 2018 में राहूल गांदीजी से मुलाकात हुई तो दो चार पांच मुलाकातों के बाद मुझे समझ आया कि नहीं वह अच्छे इंसान है और उन्होंने बातों बातों में कहा के मैं अच्छे लोगों की जरूरत है आईए पॉलिटिक्स में आईए बस अच्छी लगी बात चला आया पॉलिटिक्स में आज आज आपके तामने में इठा प्लस अब आप एक राजनेता है उसके परस्पेक्टिव से दोनो नेजरी होते हैं 21 से कॉंग्रेस पार्टी का माइनॉर्टी डेपार्टमेंट हेट कर रहा हूं अभी भी हेट कर रहा हूं मैं देश भर में गया और माइनॉर्टी का मतलब देश में एक नेरेटिव बना दिया गया कि माइनॉर्टी का मतलब सिर्फ मुसल्मान है नहीं इस देश में छे अलग-अलग communities हैं जो minority के अंतरगत हैं उसमें इसाई हैं उसमें सरदार भाई हैं सिख भाई हैं उसमें पारसी हैं बहुत हैं जैन हैं और मुसल्मान हैं लेकिन बीजेपी ने एक narrative बनाया कि नहीं नहीं सिर्फ मुसल्मान माइनौरिटी अपीजमेंट माइन पूरी राजनीती है उसका जो उसमें जो भावनात्मक राजनीती है उसके निशाने पर मुसल्मान नहीं हो तो उन्हें लगता है कि उनका जो ओड बैंक है वो सधता नहीं है चुकि उनके पास गिनाने के लिए काम नहीं है इसमें कोई दोरानी मैं विपक्ष में हूँ मैं कॉंग्रेस का हूँ इसलिए बात नहीं कह रहा हूँ अगर आप किसी भाजपा के भी पढ़े लिखे नेता से बात करेंगे और उससे कहेंगे कि भाई चार पांच प्रमुख काम गिना दो जिससे इस देश की आम जनता के जन जीवन पे असर पड़ा हो तो बड़ा मुश्किल होगा उनके लिए गिना पाना आप मुसल्मान और दो चार इस तरह के मुद्धे हिंदो मुसल्मान चोड़ दो तो गिनाने के लिए कुछ है नहीं तो मुसल्मान या फिर कोई भी माइनॉरिटी उनके निशाने पर है क्रिश्चन उनके निशाने पर है पदान मंत्री जी के कि अपने वर्कर्स को मनबढ कर देते हैं और जब वो मुसलमानों को या कृश्यंस को या जैनियों को बौध्धों को सिखों के खलाप कैमपेंच चलाते हैं और प्रधान मंत्री जी ऐसे ट्विटर हैंडल्स को फॉलो करते हैं आप इस तरह के तमाम जो सोशल मीडिया अकाउ फॉलोड बाई प्राइम मिनिस्टर तो ये चीजे मनबढ करती हैं समाज के तपके को मुझे लगता है कि अगर आप सबका साथ सबका विकास का नारा लगाते हैं तो फिर इस नारे को खोखला मत रहने दीजे आप प्रधान मंत्री हैं आप चत्ता में हैं तो आपकी जिम्म प्रशा ये सोचता रहा हूं कि मैं वही लिखूंगा जो मैं पढ़ सकूंगा चुपा के कुछ नहीं रखूंगा उसमें बहुत सारी कड़वी शायरी भी है जो बहुत सारे लोगों को कड़वा लगता है लेकिन मुझे लगता है कि डॉक्टर का काम है अच्छी दवाई द भी होते हैं प्रेम भी किया जाता है ङुनि आप तो पर्टिकॉलर सत्ता विरोधी शायर है लेकिन मेरा मानना है कि किसी जुड़का काम ही है अस्थाई रूप से अस्था कभी पक्ष हो वह पत्रकार हो वह शायर हो वह लेखक हो कमीडिया नहीं हो हाँस्य वेंग में कोई उसका काम ही है सत्ता के खलाब सत्ता को आइना दिखाना और सत्ता को भी चाहिए कि इन्हें इसे बरदाश्त करिए अगर आप नहीं बरदाश्त करते हैं तो इसका मतलब आप लोगतांत्रिक विवस्ता में विश्वास नहीं रखते हैं या तो फिर परिवर्तन करिए परिवर आप पत्रकार हैं आपके लिए ये बात कहना बहुत मुश्किल होगा लेकिन ये सच है कि कितने इस देश के पत्रकार हैं जो सची ग्राउन की रिपोर्टिंग करने की वज़ा से जिन्होंने मुकदमे धेले जो जेल गए आप देखें वो मिर्जापुर की उखटना याद अब ही रिसेंट कुछ महीने पहले उत्रप्रदेश की कैबिनेट फिनिस्टर हैं उनसे एक पत्रकार ने जो मतलब मैं ये कहूं कि विचारा गंचा वंचा भी उसने उसी रंग का डाल रखा था जिसको सरकार पसंद करती है लेकिन उसके सवाल सरकार को पसंद नहीं थे तो ये जो आप एक मेसेजिंग करते हैं कितने पत्रकार हैं जो एक वक्त में बड़े पत्रकार माने जाते थे आज अपने घरों पे यूटूब चैनल चला रहे हैं क्यों चला रहे हैं इसलिए क्योंकि सरकारें अपने खिलाफ उटने वाली आवाजों को फसंद नहीं करती तो अलोशना करने वालों को भी बरदाश्ट किया और यह सुस्त लोकतंद्र की जरूरत है वो कल को हम आएंगे तो हमारे उपर भी यह बात लागू होगी कल को आने वाला कोई और भी आया तो उस पर भी बात लागू होनी चाहिए और समाज की जिम्मेदारी है कि यह बात साशन था और उसके बाद लोगोंने बीजेवी को चूज किया अब आप बोल रहे हैं कई और भी बोलते होंगे कई खुश भी हैं कई नाखुश हैं जो नाखुश हैं उनको कैसे लगता कि कॉंग्रेस सॉलूशन बनती जा रही है आपको जो लोकतंत्रिक प्रणाली है उसम हिमाचल अभी कुछ दिनों पहले हिमाचल का रिजल था हमने वहां महबत की दुकान खोली फिर हम करनाटक में हमने एक अच्छा सा शोरूम खोला है आगे मध्यपरदेश है वहां अच्छा शोरूम खुलेगा 36 गड़ है 36 गड़ है वहां अल्रेड हमारा शोरूम चल रहा ह उसका हम रिनूवल कराएंगे राजस्थान रिनूवल कराएंगे और फिर आईए महारास्टा आएंगे तो महारास्टा में तो बुरी तरह से सूपड़ा साथ होगा तो मैं मतलब बहुत राजनेतिक भाशा में बात नहीं कर रहा हूं क्योंकि ये इंटर्व्यू उस तरह क जाता है जब भारत जोड़ो यात्रा शुरू हुई थी तो देश में राहूल जी को लेकर के भाश्पा ने जो प्रोपेगंडा बनाया था वो एक जटके में चार-पांच महीने में बहस्त हो गया राहूल जी निकले कुछ सो किलोमेटर चले और लोगों से मिले लोगों को गले लगाया तो लोगों को लगा कि नहीं यार ये राहूल वो राहूल तो नहीं है जिसके बारे में सोशल मीडिया पे डेली वाटसप पे ग्यान आता है डेली एक दस बीस लाइन का पचीस लाइन का एक आर्टिकल आता है कि राहूल तो ऐसे राहूल तो वैसे सोनिया जी यहीं सोनिया जी वैसीं, कॉंग्रेस तो यह है, कॉंग्रेस तो वो है, लेकिन जब लोगों ने, आप चुकी सोशल मीडिया है, मीडिया ने उन खबरों को कम दिखाया, उसके बाद उस सोशल मीडिया के जरीए, वो खबरे देश के एक एक व्यक्ति तक पहुंची तो उन्हो यक्ति है, रहुल गादी तो बहुत सामान ने, बहुत साधा सा, जिसके बारे में प्रधान मंत्री जी, ग्री मंत्री जी कहते थे, वो तो शहजादा है, तो राजकुमार साहब अपने भाशनों में यही कहके संबोधित करते थे, याद होगा आप तो, लेकिन लोगों ने कियार, वही राजकुमार, सडकों की धूल फाक रहा है, एक जूता, जूता भी नीव बदल रहा है, एक टी-शर्ट, आप अंजाजा रगा सकते हैं, कि जहाँ प्रधान मंत्री जी तो ब्रांडिंग के ब्रांडिंग के ब्रांडिंग आप 10 लाग का सूट पहनना कौन सी ब प्रधान मंत्री अपनी महंगी ब्रांडिंग क्यों कर रहा है, क्योंकि वो उद्द्योक पतियों के करीब दिखना चाहता है, लेकिन हमारा नेता गरीबों के करीब दिखना चाहता है, उसके दिल में गरीबों के लिए प्यार है, तो वो गरीबों की तरह जिंदगी को महंगी नहीं है, उसके जूते महंगे नहीं है, उसकी टी-शिट बहुत सामानने है तो राहुल जी ने देश को एक नई दिशा दी और सरकार के खलाफ लोगों में गुसा था, लेकिन मीडिया उस गुसे को कवर करता है, ध्यान हटाता है, आप सवाल पूछोगे कि गैस सिलेंडर जो है, वो 400 रूपे का मिलता था UPA2 के दौरान साथे 1100 का कैसे मिलने लगा तो फिर इस्मृति ईरानी जी एक प्रेस कॉंफेंस करके बताएंगी कि मैंने तो प्रियंका गांदी को जो है ना, नमाज पढ़ते अब आप गैस सिलेंडर पर बात मत करो, आप बात करो नमाज पर, भाई, आप ये ध्यान भटकाने की इंतहा है न, आपको याद होगा रविशंकर प्रसाद जी, विजय गोयल जी, स्मृति हिरानी जी, भाजबा के तमाम बड़े बड़े नेता, प्याज की माला लटका के, आलू की माला लटका के, दिखे होंगे, विजवल तो मौझूद है आपके पास, आपके आर्काइब में रखे होंगे, अब आज बताईए, कि आज अगर आपको माला लटकाने के लिए प्याज खरीदनी हो तो आप पुराने दिन ही लोटा था, वो बहुत अच्छे थे, हम उसके लिए, हम उसको लाने के लिए संगर्श कर रहे हैं, जहां उद्योग पती भी रहें, लेकिन गरीब भी जिये, पिछले तीन साल से, चार साल से, तीन साल से, सरकार संसद में इस बात के अपनी वहवाई करती ह कि हम जो है, असी करोन लोगों को पांच किलो राशन दे रहे हैं, कहते हैं, यह असी करोन का अंकड़ा कम क्यों नहीं हो रहा है, भाई आज से तीन साल पहले असी करोन को आप राशन दे रहे हैं, फिर दो साल पहले भी असी करोन को राशन दे रहे हैं, फिर एक साल पहले भ वो खुद खरीद सकें, आपने किसी को तो इतना बड़ा अमीर बना दिया कि वो दुनिया के टॉप 10 में पहुच जाए, और आपने किसी को इतना गरीब बना दिया कि वो 80 करोन लोगों को इतना गरीब बना दिया कि वो 5 किलो राशन के लिए लाइन में लगे हुए, तो ये पूरी अर्थव्यस्था को चौपट करने की प्रक्रिया है, इसकी जवाब दही तो सरकार की बननी चाहिए ना, आप अभी मेंशन कर रहे थे, कि नए-ने शोरूम खुलने वाले हैं, कही जगा रिन्यूवल होने वाला है, इसकी बात करते हैं, राजस्तान एक काफी sensitive state माना ज काफी उथल उथल चल रहा है काफी time से, MP हमने एक upset देख लिया already, because Congress की सरकार रफॉम होई, और फिर वापस BJP आगे और जो भी हुआ, मतलब वो सब को पता है, वो भी archive में है, आपको क्या लगता है, क्या इस बार नया होगा, क्या different होगा, क्या चीज़े stable रहींगी इस बा हम बात करते हैं, राजस्थान, ठीक, आप हालिया दिनों में देखें, पिरले छे महीने, आप ये पाएंगे, कि अशोग गहलोज जी के जो कुछ काम है, वो इतने शांदार, राइट टु हेल्थ का जो बिल है, वो इस देश में पहला स्टेट है राजस्थान, जहां वो ल पांच सो रुपए का दे रही है सरकार, तो ये सारे जो काम है, हमारा काम हमें वापस ले आएगा, अब रही सम्वेदन शीलता की बात, तो हम एक लोगतांत्रिक दल है, अगर हमारा एक कोई नेता जो है, वो किसी चीज पर विरोध भी कर रहा है, या आंदोलन भी कर रहा ह है, इसमें भाजपा के लिए खुश होने के लिए क्या है, भाजपा का कौन सा चेहरा है, जो सरकार से सवाल पूछ पा रहा है, चलिए अगर किसी बात पर हमारा ही नेता हमारी सरकार से सवाल पूछ रहा है, तो ये तो, मैं तो किसी लोगतंत्र के लिए मैं इसे और जो खड़ा होकर कि आज तक बिधान सभा से लेकर सड़क तक एक सवाल पूछ पा रहा है वसंदुरा राजे जी पूछ रही हो तो बताइए गजंदर सिंग शेखावज जी खुदी फंसे हुए है सरकार जिस दिन थोड़ी सी और सुबूतों के साथ हाई तो वो जेल चले जाएंगे नहीं मैं तो बोलों भाजपा को आउट अप दे सीन रखते हैं अभी सिर्फ अगर इन दोनों की बीच में कॉन्वर्सेशन करें कहीं न कहीं कॉन्ट्रिक्ट तो बनता ही है अगर हमयरे ठीक है अगर कॉन्फ्लिक्ट भी बनता है अपको लगता है कि दोनों की बीचे मन मुटाओ है तो दोनों में से कोई एक अगर आप यह सोचते हैं लेकिन तब भी कॉंग्रेस तो जड़ में तो कॉंग्रेस ही है ना सरकार तो कॉंग्रेस की है अब इधायक जिसे आगे देखेंगे दोजार इसके तेईस के चुनाओं में विधायक जिसे चाहेंगे वो आगे मठेगा इसमें बहुत विपक्ष के लिए यानि कि वहां के विपक्ष के लिए बहुत खूश होने के लिए कुछ नहीं अब आये महीने का आप हालिया जिनों में वो देखिए मध्यप्रदेश में भगदर मची हुई यह भाजपा के नेताओं में कैलाश जोशी जैसा एक बड़े नेता के पुत्र जो है वो आकर के लिपक जोशी पार्टी में आगे ग्वालियर रीजन से कई बड़े नेता दिग्विज अब भाजपा आपने उसमें देखे जहां करके अपने घर के अंदर उसके घर में मतलब कयामत मची हुई है हमारे हम और हम और एक बड़ी बाद तीन राज्य जहां भाजपा ने लोकतंद्र को लूट के सरकार बनाई मद्ध-प्रदेश, करनाटक और महरास्टा ये तीन प्रमुकराज करनाटक के result आपके सामने है मद्ध-प्रदेश का कुछ दिन बाद सामने हुआ और इन दोनों से ज़्यादा खटनाक रिजल महरास्टा गाँ मैं महरास्टा से सांसद हूँ इसलिए मैं वहाँ की जमीन की नब्ज़ आपको बता रहा हूँ जनता में बहुत गुस्ता है जिस तरह से शियुसेना को तोड़ा इन्होंने महाविकास अगारी की शांदार सरकार जिसमें कोरोना के दौरान बहुत शांदार काम किया था उस सरकार को गिरा दिया गया खूबिट के दौरान जिस तरह सरकार को तोड़ने की कोशेशें भाजपा करती रही उस सबसे जनता में बहुत नाराज किया लोगों को बुरा लगता होगा अगर आप अपने आपको राजनेता अलग करते हैं और आप एक कौमन मैन ले आपने किसी को वोट किया और आपने उसको सरकार भी मनवाई और कुस दिनों बाद वो चला जाए दिल से बुरा तो लगता है बिल्कुल बुरा लगता है भाई बुरा लगने वाली हमें आप एंकर नहीं है मैं सांसर नहीं है हमें एक सामान ने बात करेंगे कि जब देश का ग्रिह मंत्री चुनावी भाषन में खड़ा हो के कहता है कि करनाटक में भाजपा की सर्कार नहीं आई तो दंगे हो और अधर म में छपा तो छपा नहीं छपा रास्टी मीडिया में आया नहीं आया अब तो यह ना कि सोशल मीडिया आपकी एक मतला आपके दौरा नॉमिनेट की गई एक पूर्व सांसत मेरी कौम जी उन्होंने वीडियो बना करके कहा कि मेरे मनीपूर को जलने से मचाईए लेकिन के चोथे ह ntan की जिम्मेदारिय है कि मजबूर करिये इसी देशने ये भी देखा है कि पयाज पर सरकारें गिरी हैं पयाज की महईगाई पर पेट्रोल डीजल की महईगाई पर सरकारें उथल प५ल हो गई हैं बरस्टचार के खिलाप सरकारें उथल-प५ल होई न अन्ना बैठे जंतर मंतर पर रामलीला मेदान पर करकारे उथल पुथल हो गई। आज यह है कि 20,000 करोन रुपए एक शेल कंपनी के जरिये आए हैं, देश का विपक्ष का सबसे बड़ा नेता जो है, वो सवाल पूछ रहा है, पार्लेमंट में खड़ा हो और सजा क्या मिल रही है, आप डिसक्वालिफाई करा दे रहे हैं, आप सारा उसका भाषन एक्सपंच करा दे रहे हैं, मैं तो बड़े सपने लेके पार्लेमंट में आया था, मैं जहां मन्चों पे हूँ, कम से कम बोलने की आजादी है, मैं सदन में देख रहा हूं, मुझे लगता था कि मैं मन्च स उतरूँगा, इस मन्च पे खड़ा हूँगा, तो यहां कोई बोलने से रोकेगा ने, लेकिन यहां तो यह है कि आप बोलना शुरू करेंगे, मतलब सत्ता पक्षल्ला मचाना शुरू कर देगा, आपको बोलने नहीं देगा, किसी सूरत आप तेज तरार हैं और दबे नही गए, तो सभापती महोद है, स्पीकर महोद है, आपका भाशन एक्सपंच कर देंगे, उसमें से तमाम शब्ध हटा देंगे, यार ये आप लब लोगों के क्यों सिलना चाहते हैं, क्यों डरते हैं, आपने जो अपनी विश्व विजई छवी बनाई है, वो लोगों के बोल का सांसदे, राहुल जी देश के विपक्ष के सबसे बड़े नेता है, उन्हों ने रास्त्रपदी के अभिवाशन पर लंबा सा भाशन दिया, लोकसभा में, मैं राज्यसभा में हूँ, लेकिन फिर भी में उस दिन वो भाशन सुनने के लिए गैलरी में जाके बैठा, और आप इतना डिक्टेट करेंगे, इतना सेंसर्शिप कर देंगे पारल्यामिन की कारवाई पर, तो ये तो बहुत मतलब अनूठा है भाई, अच्छा, अगा फ्रेंड एक चीज़ पूछना चाहता हो, मान लोग मुझे कुछ भी नहीं पता क्या होता है राज्यसभा के अंद तो आपको कुछ महीने नहीं, पूरे पांच साल लोगों की गुदर जाते हैं समझने, एक चैन्ने और तो सच्चाई है कि समझने के लिए चाहिए, हम लोग तो ऐसी दुनिया से आये थे कि जहां थोड़े बहुत समझे समझाए लोग थे, तो बोलने का जुनून भी था, जिमून भी होना चाहिए, तो फिर आप कोशिश शुरू करते हैं, कई सारी प्रक्रियाएं हैं, उसमें आपका अपना एक समय होता है, जिरो आवर, जहां आपको कोई बहुत महत्तुपूर विशह है, तो आप उस पर बार बार जिरो आवर लगाते हैं, तो एकात बार कौन कौन लोग बोलेगा, उसमें भी जो बहुत सीनियर नेता है, उनका बड़ा जाहिर सी बात है, पहला हक उनका है, तो जूनियर का तो बहुत बाद में नंबर आता है, तो आप बैट के कारवाई देखिए, लेकिन जूनियर अगर कवी हो शायर हो, मतलब बातों से तंज अच्छे से घस पाये, तो फिर तो क्या ही बुराई है, तब आप कसेंगे ने, बोलने का मौका मेलेगा, तो बोलने का मौका पाने के लिए आपको बड़े जतन करने पड़ते हैं, बड़ी कोशिश करने पड़ती है, आपको लगातार लगाना पड़ेगा, जीरो आवर सांसत फ्राइडे को अपने अपने घर चले जाते हैं, तो बहुत कम सांसत बचते हैं, तो आपकी पसंद का विशह है, तो आप तैयारी करके जाएए, बोलने वाला कोई है नहीं, तो तुरंत आप नाम देते हैं, तो आपको 10-5 मिनिट बोलने के लिए मिल जाता है, लेकिन बहुत सारे बच्चों के फोन आ रहे थे के अमरान भाई अब आप पार्लेमेंट पहुंच गए हो, एक तो मैं बहुत यंग हूँ, तो अभी स्टूडेंट जैसा ही हूँ, तो अभी सीखने की प्रक्विया में हूँ, मुझे भी लगा कि नहीं, मुझे बोलने हैं, तो नया सा है कि पचास साल से कम के लोग अमूमन राज्यसभा में नहीं जाते हैं, लेकिन मैं खुशनसीब हूँ और मैं शुक्र गुजार हूँ अपने नेता का, राहुल गांधी जी का, सोनिया जी का, प्रियंका जी का, खर्गे साफ का, कि मैं 34 साल के उमर में राज्यसभा म हम और रागहो, रागहो चट्डा हमादी में रहती है, हम दो लोग हमूम रहें, तो हम आने के बाद हमने थोड़ा सा, जाहर सी बात है, नया खून आता है, तो वो नई तरीके से अपनी बात करता है, हमने जीरो आउर भी लगाए, हमने उपरास्टपती महुदे से मिल करके कई बार गुजारिश की कि सर ये बच्चों का मुद्दा है, ये आपने याद कि होगा, कोविट के दोरान, कोविट के बाद, आफ्टर कोविट, बहुत सारी हार्ड अटेक से मोते हो रही थी, तो मैं एक दिन गया, मैंने का नहीं सर, मुझे ये विशह उठाना ही उठाना है, क्योंकि लोग ऐसे डांस करते-करते मर जा रहे हैं, लोग ट्रेवलिंग करते-करते गिर रहे हैं, तो मुझे इस विशह को उठाना यह भी है, तो जब आप बहुत जित कर लेते हैं, तो स्पीकर भौदे भी आपकी बात कभी कभी सुन लेते हैं, बोलने का मुखा मिल मुझे मैं मानता हूं कि तीन सेशन गुजरे हैं, पहला था ऐसे ही गुजर गया, क्योंकि वो पुराने उपरास्टपती थे, उनका विदाई समारोग का सेशन था, तो वो ऐसे ही चला गया, शपत लेने में ही, एक बार बोलने को मिला था, शपत लेने के दौरान, अपनी हाले मौके, जीरो और लगाया, स्पेशल मेंचन लगाया, एक प्राइबेट मेंबर रिजोलूशन में भी मौका मिल गया, और यह जो तीसरा सेशन था, इसमें किसी को मौका नहीं मिला, क्योंकि हम अडानी के मुद्दे पे चर्चा करवाना चाहते थे, सरकार ने एक भी द रखने के लिए नारे लगाता है, या प्रोटेस्ट करता है, लेकिन पहली बार ऐसा हुआ कि सदन शुरू होता था, सत्ता पक्ष, यानि कि तमाम मंत्री और तमाम सांसद सरकार के वो खड़े हो जाते थे, और वो बहाने से राहुल गांदी माफी मांगो, ये करो, वो करो, तो बन करा देते थे सदन, सदन तीन मिनट, चार मिनट में सगित हो जाता था, हमारे कानों में बस एक सदा आती थी, कि सदन कल तक के लिए सगित किया जाता है, फिर बहार निकलते से तख्ती लेकर के, मोदी अडानी भाई-भाई देश में कर खाई मलाई ये नारे लगाते तो कुल मिला करके, बड़ा रोचक रहा है, तीन सेशन बड़ा, तो अच्छा है, ये उपो सेशन अच्छे तो जुड क्यों नहीं रहा है, ये कईयों का सवाल है, जुडा हुआ है, आप देखिए, मतलब हार दिन मीटिंग हो रही है, अगर आप UPA1 या UPA2 देखिए, जिस हसाब से, कॉंग्रेस के साथ बाकी पार्टियां भी जुड़ी हुई थी, वो अब आपको कहीं नहीं लैकिंग दिखता है, आप मानो ना मानो, आपको जो लैकिंग अभी दिखता है, वो चुनाओ आते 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 आपको वो सही दिखेगा, अभी जुड के क्या करें, अरे लोग सभा और राजी सभा की मीटिंग्स के दौरान, लीडर आफ अपोजीशन के मतलब चैंबर में, रोज जुडते थे, हर दल, उन्नीस उन्नीस दल अडानी के मुद्वे पर रोज जो है, वो प्रोटेस्ट करते पर बहार निकल रहते हैं, आपको याद होगा, हम पहले पर खड़े होकर के सारे सारे दल इसी को तो जुड़ना कहते हैं, और जुड़ने की परिभाशा क्या है, ये तो भाजपा बताती है कि नहीं, आपस में बड़ा मन मुटा है, अरे भाजपा को भाजपा के साथ जेडी उठा की नहीं था, क्यों छोड़के चला गया, सरकार स प्रोटेस्ट कर रहा है, पार्लियमेंट में साथ में वाकाउट कर रहा है, हर जगा जो है, वो मीटिंग्स हो रही है, उदर नितीज जी पता चला है, उडीसा पहुंच रहे है, महारास्ट्रा पहुंच रहे है, दिल्ली आ रहे है, धार्खन जा रहे है, हमारे अध्यक्ष करना तक का हमने चुनाव जीता तो खरगे साब को देश बर के विपक्ष के नेताओं ने फोन करके बधाईयां दी मैं उस दिन मौझूद था जब खरगे जी दिल्ली आये तो हमारे सामने ये बात करें इनका फोना है इनका फोना है तो अब और सरकार को सूचना दें क्या कि हम जुड़े हुए हैं भाई हम चिट्टी दोड़ी लिखेंगे सरकार को ये तो मीडिया का काम है वो पता लगाए अब जब भाजपा जीते तो विश्व विजई मोदी जी का फोटो लगे हारे तो नड़ा प्राइच जीते तो राहुल जी की फोटो आपको उस में नहीं दिखेगी क्योंकि नेके मैसेगा कि अगवाई में ये रहुल इतनी सारी रेलियां इतने सारे रोडशो करने के बाद मोधी जी की पार्टी चुनाव हार जाए तो उसकी जिम्मेदार मोधी जी नहीं है आप अगर मैं उस दिन तो डिवेट जिसने रिजल्ट आ रहा था मैं डिवेट में था कही मतलब आप ये कह दो कि नहीं हार तो मोधी कि अगर आपको साहित्य कला संगीत इस सबसे आप विहीन है यानि कि इन सबसे आपको कोई लगाओ नहीं है तो आप इंसान नहीं है फिर आप 18-18 घंटे ही काम कर सकते हैं तो आप इनसान है घंट गाल गांधी को पसंद क्यूं करता हूं राजनीती नहीं है अप्र राहू आपको राजनेता से जयादफ ये अछसास दिलाएंगे कि वह एक अच्छ इंसान है वो आपसे बात करेंगे साहित्ते पर, वो आपसे बात करेंगे फिलासफी पर, वो विश्वकी राजनीते पर बात करेंगे. वो आपसे यह नहीं पूछेंगे कि Imran तुम प्रताफगर से आते हो, तो प्रताफगर में कौनसी गनिक लगाई जाए, कि भाजपा के कौन से नेता को जेल भेजा जाए या फिर कौन सा तिकडम ऐसा किया जाए कि बस हमारी पार्टी जीथ ही जाए राहुल गांधी जी आप से आपने इंसानियत बची रहने देना चाहते हैं राजनी की ज्वाइन करने के बाद आपको मशीन नहीं बनाते हैं यहां तो खबरे कैसी आएंगी करनाटक का चुनाव खतम भारती जन्दा पार्टी की कार्य समित की बैठक में जुटे लोग दोहजार चौबिस के एलेक्शन के लिए इसको एक पक्ष ये भी तारीफ कर सकता है कि इन देखिये कितने जी ने कहा था और वाटसप पे ये मैसिज बहुत सर्कुलेट किया गया था कि मोदी जी के एक फोन कॉल ने यूक्रेन का युद्ध रुकवा दिया यूक्रेन और रसिया का आपको तक भी पहुंचा ही होगा आप ऐसे ग्रूपों में होंगे ही होंगे उसको दोड़ा कि मोदी जी का अगवाद के उन्होंने यूक्रेन और रसिया के युद्ध रुकवा दिया ये फेग न्यूज होगा आप जो भी हो आप तो जानी रहोगी है टेक न्यूज है लेकिन बड़े मीम के लिए बड़िया गॉंट्रेंट है वो बचारों को क्या पता कि यह मीम है क कि क्या है ये लेकिन मनीपुर जल रहा है वहां के युद्ध और वहां के जो दो मतलब साथ रहने वाली कम्यूनिटीज आपस में लड़ रही है आपकी सरकार है आप क्यों नहीं फोन करके हालाग बहतर करवा दे रहे हैं यह सवाल कौन पूछेगा मुझे कोई बीजेपी पूछेगा जरूरोग वन्ना तो लोग बस यह पूछते हैं कि आपको बीजेपी आप आप जो कॉसकर खाट हो या काट कर ख़ाते हैं यह सवाल करते हैं कि मोदीजी कौन सा क्रानी के लिए आप खाते क्या है फोडिजी आप पर्स में क्या रखते हैं पैसा या नहीं यह कि एकदम दिल पे हाथ रखे एकदम होनिसली में दिल थेफड़ा गुरुदा सब पे हाथ रखे बता रहा हूं कि उन्दोजाश चौविस में एंडिये जाएगा यूपीय की सरकार बनेगी अच्छे बहुमत से बनेगी और जो यह अच्छे दिन लाने का वादा करते थे वह चौश बहतर दिन अच्छे दिन यूपीय लेकर के आएग़े इनके बसका महिंगा ही कम होगी हमारा नारा जहां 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 मारी सरकार हैं कम कर रहे हम 500 का सिलेंटर दे रहे यह साठे 1100 का दे रहें अपको कम नहीं लग रहे हैं नि मैं मान रहो सिलेंडर यह पेट्रोल किसी भी सरकार को अपने में बोज नहीं लेना चाहिए अगर वो 800 का आता और आप 500 दे रहे हैं 300 सबसेडी वो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है घर आता हो तो बहुत कम है ना जब बहुत महंगा था यूपीए के समय में कच्चे तेल की कीमत महंगी थी तब हम सस्ता आगेश अज कच्चे तेल की कीमत सस्ती है लेकिन पेट्रोल और डीजल जो है वो दुगुने रेट पे सरकार बेंच रही तो इसका मतलब आप अपने तेल कंपणियों के जो मालिक है गैस कंपणियों के जो मालिक है उनको आपने फ्री हैंड दे दिया कंट्रोल कौन करेगा आप आप मुझे कीज बताइए दो हजार चौदा से पहले आप प्लाइट में तो आपने सफर किया ही होगा जिन एरलाइन के टिकेट जो है ना यहां दिली से बंबई का टिकेट पांच हजार कर रहा होगा छे हजार में मिल जाता था चार हजार में मैंन पांच हजार आपको 10,000 के ऊपर का मिलेंगा डिवालिया हो जा रही है एयर इंडिया बिग गई गोई अभी बस डिवालिया हो गया इस्पाइश जेट भी अफ़र उसी कागार पर है और जेट एर्वैस खतम हो गया तो आपने तो जो जो है क्या अच्छा किया अगर इस सर नेता होगा जिनको चली मैं नहीं बोलता हूं कि उनके काम पतंद होगे बड़ इन जनर लगता है कि वेक्तित तो अच्छा है कई होगे और इसमे कोई दोरा नहीं कि बीजेपी में कई कॉंग्रेज से गई पे नेता अच्छे हैं अरे ऐसा रही है बत और इनसान अच्छे हैं आचा एक शीद बताओ वो जब सेंटरल हाल में बैठते हैं तो बड़ी अच्छी से बात करते हैं और यह कहते हैं कि हम भी उप गए हैं लेकिन क्या करें पार्टी में है तो चुप रहते हैं तो अच्छे लोग हैं इसमें कोई द टाइम लता है अब मतलब आप बिजीस केडियो रहता है तो जवाब दे ही जो थी ना उस ओडियन्स के प्रती थी तो जाते थे खूब रोज कुछ ना कुछ नया लिखना है हर विशह पर कुछ ना कुछ लिखना है तो बड़ी आजादी थी अब यह है के सब्सक्राइब करते हैं कि अच्छी जीज़ है आप दिन अप्षेंट रहा हूं और वह भी तब भारत जोड़ो यात्रा के समापन में कश्मीर में थे और और सारी फ्लाइट्स कैंसिल हो गई तो सेशन उस दिन शुडू हो रहा था तो नहीं आ सका तो मैं आज तक सिर्फ एक हाजिरी मेरी जो है वो अपसेंट हूई है दूसरी बात मैं मैं जाता हूं हाउस तो पूरा बैठता हूं सब को सुनता हूं और प्रिपैर करके जाते हो और प्रिपेरें दसेंस कि हाँ मैं मुझे जिन वश्वों पर बात करना है मैं कोशिश करता हूं कि उनके तatt लेकर कर ग़ह हो बाकि वहा लफाजी तो कर नहीं सकते वान कि भाजपार तो अन्या之 Idealrig करते देटा नहीं जाते मतलब ये मैं ऐसे सांसद ये बात कह रहा हूँ कि कई मंद्र आप मेंबरा पार्लियमेंट क्वेशन्स लगाते है जिनका जवाब जो है वो पार्लियमेंट के अंदर देना पड़ता है मंत्री को उसमें भी हिला हवाली है पहले जवाब दे ही होती थी आज गाउ में बैठा हुआ एक रग्रेक्टिया उसको लगता है कि अगर हमारा मुद्द पार्लियमेंट में उठ गया ना बहुत बड़ी बात है उमारे मुद्द का हल हो जाए लेकिन आज इस्तिती है कि मैंने आज तक मिनिस्ट्री मतलब जिस होता है कि एक होता है कि कान पे जून आ रेंग न तो ये मिनिस्ट्री और मंत्रालियों से जुड़े नेता उनको लगता है धीक है आप चीक्त चुलाकर रहो जंतर मंतर पर बेटियां बैठी है तो बैठी रहे नारा लगेगा कि बेटी बचाओ बेटी पहाओ, नारे से लोग खुश हो जाएंगे, किसान मरता है तो मरता रहे, 700 किसान शहीद हो गए, जब दिल आएगा तब वापस लेंगे, किरशी बिल नहीं तो नहीं लेंगे, ये जब सरकार गठित हुई थी 2014 में, तो सरकार के इस बात को बीजेब इतना क्यों फॉलो करती है, 700 किसान मर गए, बेटियां, मतलब ये जिन्हों ने इस देश के लिए मेडल लाया है, अगर वो आरूप लगा रही है, तो आप ये कह रहे हैं कि पहले जांच होगी, फिर सब कुछ कारवाई होगी, आपके उपर अभी ये अडानी के मुद्ध की जांच होगी, से भी लटकाए पड़ी हुई है, कोई मतलब ही नहीं है, तो क्या ही कहें, सर्क हो जाने के लामा कभी को भी सर्कार की मुद्धों पर लगता है, आप अपना सर्क हो जाईए, पालियामेंट में बेट के आप ऐसे माथा पीच लेते हैं तो भाई फिर पार्लेमेंट में जवाब देने का मतलब क्या है, फिर ये प्रक्रिया क्यों है, तो ये शिकायत है, मिट रिपोर्टिंग कही नहीं है, सालो दर सालो चीजे इंतनी बदल गई है कि आप कई चीजे हलके में ली जाती है, जो मैं MP से हूँ, आप बहुत हलके मे लेने लगेगी, तो लोकतंत्र बचेगा क्या, एक तरफ तो आप 20,000 करोण करके बड़ी भारी संसद बना रहे हैं, और जो पुरानी संसद उसको हलके में ले रहे है, जो प्रक्रिया चल रही है, तो देखूँगा ही, मैं तो नजरे अजरे हैं, पुरानी को भी देखा, न को उनके लिए कोई ऐसी शाहिरी जो शायद अभी जुबा पे हो और देश के हालात को बया करें, देखे मैं बहुत दिन बाद अभी मुशाहरे में जा रहा हूं इस तारिक को, बहुत दिन बाद, मतलब बहुत दिन बाद, कितने दिन बाद, बिल्कुल कट सा गया था, अब बड़ी सारी शिकायत रहे तो जाऊँगा, अब बड़ा जीब लगेगा ना स्टेज में जाने के बाद, कि अचानक से MP बन गए और स्टेज में जा रहे हैं, मैं जीब, अच्छली मेरी जो कहानी है जूठी नहीं है, इसने मुझा जीब नहीं लगेगा, यहां तो लो आपके साथ बेठा है, अब कहीं लगा कि मैं सांसदों की तरह बहार कर जाए और यहीं नहीं यहीं नहीं लगेगा, यहीं लोग बहुत सारे लोग यही सोचते होंगे नहीं, मैं प्रोटोकॉल फॉलो नहीं करता हूँ, मैं खुद गाड़ी चला के घूमता हूँ, इसी कुछी बदला दिवाने थे, दिवाने ही रहें, हम नए शहरों में रहकर भी पुराने ही रहें, हम नहीं बदलेंगे, और हम कोशिश करेंगे कि हम कभी न बदले, हम जिस दिन बदल जाएंगे, उस दिन हमें लगता है कि हम बिखर जाएंगे, राजनीती में यह सच है, मतल स्यासत साधिशों का एक ऐसा जाल है जिसमें कही चालों को खुट से भी छुपाकर चलना पड़ता है, तो वह जो स्यासत साधिशोंका जाल like कभी गुदिसेन शर्मा ने कह था यार सियासत की गलियों में मत जाना, नागन अपने बच्चों को खा जाती है, तो मैं तो ये शेर सुन-सुन के बड़ा हुआ था, तो बड़ा डर भी था, कि मतलब कैसी साजिशें कैसी साजिशों का जाल आने के बाद लगा कि ने होती मतलब लोग माला पहना के गर्दन दोज लेता है, लेकिन उसके बावजूद, मुझे लगता है कि यार कुछ प्रतिशत अपने अंदर की रशनात मकता, अपनी क्रियेटिविटी, अपना आर्ट और लगाओ अपना जमीन से, उसको मत खत्म करो, मतलब आस्मान में उड़ो लेकिन जमीन पर चलो तो फिसल मत जाओ पत्रीली जमीन हो, या फिर गीली जमीन हो या फिर संग मरमर हो मतलब उस पे यह नहीं लगना चाहिए कि आप फिसल रहा है हम 2023 में बैटे हैं, 2024 एलेक्शन के पहले कोशिश करूँगा वापस से एक बर आपको परिशान करो, इंटर्व्यू लूँ तब इसी बात पे, कि सत्ता का मोह कितना और सर के ऊपर चड़ा है क्या वापस आज भी कॉमन इंसान हैं कि नहीं काविषाई यह चाहूँगा आपका नाम बड़ा आपीर आपका नाम बड़ा उनिक है मैं यह चाहूँगा कि आप 2024 में हमाली सरकार बन जा उसके बाद हम से इंटर्वीव चलिए 2023 में भी लीजए कि महारास्ट्र जीते हैं तब आप लीजएगा मैं महारास्ट्र जीते हैं तब आप लीजएगा तो तब भी आपको लगेगा कि हम नहीं बदलें यह मैं अपने दर्शकों से भी कह रहा हूँ कि जिस दिन आपको यह लगे कि मैं थोड़ा बहुत तो हर वेक्ती बदलता है समय के साथ और वो जरूरत भी होती है आपको बहुत सारी चीज़ें फॉलो करनी पड़ती है लेकिन अगर आपको लगे कि जो मैं मूल रूप से जो इम्रान था मैं मैं कहता हूँ कि मैं भारत का इम्रान हूँ तो जो मेरा मूल था वो कभी बदला दिखे तो आप मेरा गिरेबान पकड़ लेना कि नहीं इम्रान तुम ऐसे थे और तुम बदल गए मैं नहीं बद दूँगा ठीए ये ये वो शाहिद जमाल का खेर है बड़ा अच्छा के जो भी मिलता है उसी को देखने लगता हूँ मैं क्या करूं मजबूरियां है गाओं से आया हूँ मैं और मैं तेरे साहिल पे आया था कि देखूं तेरा जर्फ ऐ समंदर किसने तुछ से कह दिया प्यासा हूँ मैं सियासत बदलने आया हूँ सियासत की वजह से खुद को बदलने का जिस दिन मुझे डर लगेगा उस दिन छोड़ दूगा सियासत एकदम मतलब जिस दिन मुझे लगा गया नहीं सियासत के इतने दबाओं में आ गया हूँ कि अब मैं मैं नहीं मतलब जले जी दही के साथ, तो मतलब ये मित्या है, ये भ्रहम है, आप छोड़ने पर आने तो आप, मतलब दिल ऐसा कि सीधे किये जूते भी बढ़ों के, मुनवर साब का शेर है कि दिल ऐसा कि सीधे किये जूते भी बढ़ों के, और दिद ऐसी कि खुद ताज उठा कर नही बरदाष्ट गर सकता है वो साजीशों में जब उसे लगए कि नहीं ज्यादा साजीश्य से हैं थी हम कुछ करने आएं हम हम हमें लगता है कि हम थीक हम सो परतिशत समाज नहीं बदल सकते हैं तस परतिशत का बदलाओ भी बहुत-बड़ा बदला मैं उसको करीब से देख रहा हूँ इसले बात के रहा हूँ तो हम किसी मुख्यमंत्री से मिलते हैं अपने राज्यों के यह जहां हमारी कॉलिबरेशन में सरकारे हैं हम उनसे सौ काम नहीं करा सकते लेकिन अगर हमने एक काम भी बुन्यादी करवा लिया तो वो एक काम जो है वो लाखों करून लोगों की जिंदगीयों पर असर डालता है तो यह कैन्वस ऐसा है कि यहां रहकर के आप एक काम करा ले जाओ तो आप यकीन करें कि आप जिंदगी पर आपको ऐस अंतुस्थी रहेगी कि आप मंचों पर खड़े हो करके पूरी जिंदगी जितना कुछ करते उसका मतलब उसको जमीन पर उतार के ठीके रहूल जी ने मुझ से एक बार यह बात कही थी कि जो नजमे तुम मंचों पर पढ़ते हो उसके हल निकालने की कोशिश कर उसका हल सियासत से निकले और यही आपको मूल रूप से तीन चीजे मिलती हैं पैसा ताकत और लोकप्रियता यही तीन चीजे इनके लिए लोग राजनीती में अमूमन आते हैं हम जैसे फकीर लोगों को तो पैसा थीक है तन्खा मिल जा रही है जो वह भी खर्च हो जाती है यार दोस्तों के यार दोस्तों कि दो चीजें पहले से मिली हुए कि आपको पैसे यहां से तो ज्यादा मिलते थे वह दोस्तों चाय के पैसे आप देते हैं आप पहले भी देता था अब नहीं देंगे तो और लाना चाँ भाई दो लगेगा कि नहीं आप तो बिलकुल अन्याय कर दोस्तों लोग बदल पालतू की बात है तो मैं कोशिश करता हूं मतलब मेरे आप कभी मेरे दोस्त जो है जो पुराने साथ के दोस्त हैं उनसे भी आप करोगे तो आप मैं कहा रहा हूं ना कि आज बहुत सारे MPs को आप देखेंगे कि उनको लगेगा कि मैं अपने दोस्त को बिठा के गाड़ी मैं तो मेरे प्रोटोकॉल के खलाब मैं तो कोशिश करता हूं कि नहीं मैं गाड़ी चलाऊंगा तुम बैठा हूं मैं मतलब अमूमन मेरे कई सारे दोस्तें जो साथ में मैं ड्राइबर रखने का बहुत बंद जिससे ख्याल ना मिलता हो तो लगता है कि कोई रोबोट करta कि घुनना और वही सब तो है जो ऐसं आप बचे रह जाते हैं वरना सियासत तो खा जाया आपके अंदर के इंसान को दुनिया की ऐसी हो गई मैं सियासत ही नहीं कह रहा हूं काई कि नहीं सारे क्षेत्र जहां पर चका-चौंत है जहां पर ग्लैमर है सियसत भी हमारी दुनिया का इप्रतिमिम्म और कुछ नहीं है पड़ी सुधिन भी आपने बोली प्रतिमिम्म अक्स अक्स वह भाई फिल्म आई थी एक काफी पॉपुलर चलिए इंशाललह आपके जो खयाल है वह और लोगों तक पहुंचें आप लोगों में और लोग प्रिये हो आपका काम बोले और दो हजार चौवेस में जो आप ड्रीम कर रहे हैं कि आपकी सरकार बनेगी वह उपरवाला पूरी करें और आपकी पसंदे बात की ज़रूरी है लोगों सब्सक्राइब करता हूं आप जब चाहेंगे तब मिला करेंगे ज़रूर बहुत बहुत शुगरे हैं अमरान मरी कभी अशोक साहिल का एक शेर था कि गंबो की आँच में भी मुस्करा कर चलना पड़ता है यह दुनिया है यहाँ चेहरा सजा कर चलना पड़ता है और सियासत साजिशों का एक ऐसा जाल है जिसमें कही चालों को खुद से भी छुपा कर चलना पड़ता है अकसर लोग शायरों से कवियों से बहुत डरते हैं और अगर वो पॉलिटिक्स में आ जा तो काफी डेडली कॉम्बिनेशन है वालिट साहब चाहते थे कि मैं डॉक्टर बनू और इंटर्मीडियेट के दौरान मुझे समझ मैं कि ये मेरी दुनिया नहीं है मेरी दुनिया कहीं और है क्योंकि मैड़क नहीं काट पाएंगे इसलिए हाँ उसी उनिवस्टी में फिराग गोरकपुरी हरिवन चरायबच् क्या करूं मजबूरियां हैं गाओं से आया हूं मैं और मैं तेरे साहिल पे आया था कि देखूं तेरा जर्फ ऐ समंदर किसने तुछ से कह दिया प्यासा हूं मैं सियासत बदलने आया हूं सियासत की वज़ा से खुद को बदलने का जिस दिन मुझे डर लगेगा उस दिन छ इशारा होता था उसमें देश के प्रधान मंत्री देश के रास्तरपती बैठके सुना करते था आज तो हालत है कि आप चार पंक्ती पढ़ दो तो आपके खिलाप ले करके फायार खड़े हैं लोग लेकिन भाजपा के पास ऐसा कौन सा चेहरा है राजस्थान में जो खड़ा होकर कि आज तक बिधान सभा से लेके सड़क तक एक सवाल पूछ पा रहा है वसंदुरा राजे जी पूछ रही हूं तो बताईए गजंदर सिंग शेखावज जी खुदी फंसे हुए है अब आईए मंद्र प्रदेश तीन भाजपा है एक शिवराज भाजपा एक महराज जी कि हार है तो मैंद्ब कई एंकर तो ऐसे मतलब रियक्ट करते हैं किसे लगता है कि आपने उनके पारिवारिक किसी बुजर्ग सदस्य के बारे में ऐसी बात बोलें हम बोले तो बोलें क्या हम करें तो क्या ही करें बताए ना आपके राष्टी अध्यक्ष नडदा जी न पहुंचा होगा अधा फ्रेंड एक चीज पूछना जाता हो मानलो मुझे कुछ भी नहीं पता क्या होता राजयोसभा के अंदर जब आप जाते हैं कि हर इंसान को एक टाइम दिया जाता है बोलने का मिलता है कैसे हो ता या बिल्कुल नहीं इस मुखालते में बिल्कुल मत प्रताफगड की गलियों से राजयसभा के गलियारे तक का सफर कैसा रहा उसमें बीच में बहुत सारे नजमें आई बहुत सारे वाके हुए होंगे इन सब का कॉन्वसेशन चलेगा आज हमारे साथ वह सब आभी पॉड़कास में इम्रान प्रताफगडी साहब है जिन्दगी में बहुत सारे लोग बहुत सारी प्लानिंग करते हैं, प्लानिंग करके एक-एक कदम आगे बढ़ाते हैं, मेरी जिन्दगी में सब कुछ बेतर्तीप सा था, वालिद साहब चाहते थे कि मैं डॉक्टर बनूँ और इंटर्मीडियेट के दौरान मुझे समझ मैं कि यह मेरी दुनिया नहीं है, मेरी दुनिया कहीं और है, क्योंकि मैटक नहीं काट पाएंगे इसलिए हाँ, मतलब एक अंदर से लगा कि मुझे शायरी पसंद है, मैं मुशारों में कभी सम्हिलनों में जाता था सुनने के लिए तो लगता था कि नहीं यह अपनी दुनिया है तो उन्हें यह लगता था कि नहीं यह काम्याभी वाली दुनिया तो यह नहीं है, फिर मैंने थोड़ा सा घर में जिसको कहते है ना कि थोड़ी बगावत की और इलहाबाद यूणिस्टी आ गया पढ़ने के लिए, वो जिन्दगी एक बहुत टैनिंग पॉइंट था, वा अधिली बार शेहर बाहर निकल के आया, तो वह बहुत बड़ा टनिंग पॉइंट और फिर वहां आकर एक बड़ा प्लेटफॉर्म जाहर सी वाली तो उसने आपको बदला ऐसा इंसान? यह यकिनन, इसमें कोई जोरा नहीं जो मैं चाहता था वो करने के लिए बड़ा के ल लड़कियों का वह बहुत खुबसूरत था, उनमें लिट्रेचर था, और चुकि उसी उनिवर्षटी में फिराक गोरगपुरी, हरिवन च्राय बच्चन, महादेवी वर्मा, बढ़े बड़े लोग, बड़े बड़े लोग, बड़े बड़े लोग, बड़े लोग, अपने दोस्तों के साथ शायरी पे बात करते थे तो ऐसा लगता था कि अंदर कुछ फील आ रहा है उन शायरों वाला तो उसने चेंज कर दिया फिर मुशायरों में सक्री हुआ कवी सम्मेलन। मैं हिंदी लिटरेचर का स्टॉडेंट हूँ अच्छा वाँ तो उस दोरान में हिंदी में कवी ताइं लिखने लगा और हिंदी कवी सम्मेलन के मन्चों पर सक्री हो गया देश के जितने बड़े नाम हैं सब के साथ कवी सम्मेलनों में जाना सुरेंट शर्मा जी हरियों पवार कुमार विश्वास और ये सब सारे लोग कवी सम्मेलनों म में बड़े नाम थे उनके साथ कभी समयलोनों में जाता था फिर वहां की दुनिया में ठिक ठाक नाम अपना भी बना लिया थोड़े पैसे आने लगे तो परिवार को लगा की नहीं ठीक है अपनी मर्जी का कर रहा है तो कर रहा है लास्ट कब गएदे आप अलावाद यूनि आप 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 आले में बनने के बाद एक बार इलावाद गया था चुकि एक प्रगाम होता है हमारे कुछ साथी है वह बहुत अच्छा काम है तो उससे मैं बहुत शुरुआती दिनों से जुड़ा हुआ हूँ तो अब तक 200 से ज्यादा बिकलांग बच्चे बच्चियों क úde only ृष गया था शिया जी तो उसको लीत करते है तो उस कारेकरब में में इना को वह सारी गलिया वह चौबाडे सभी आप्के है आप के हुआप अदकने का ठीक आछ राज यह का नाम क्षिभ आप ríaगराज तो वह हमेशा से था तो प्रियागराजस्टेशन था को ये भी चुभा लेकिन इलाबाद में पला बढ़ा इलाबाद की गलियों में जिसने सांस ली है उसके लिए वो प्रियाग राज इलाबाद रहेगा है इसमें कोई दोरा निक साई बात है आपने जस्ट इस कांवसेशन के स्टार्ट में एक बात बोली कि हमेशा लोग सोसते उस जमाने में पोईट्री या शायर होना कोई बहुत फीजिबल ऑप्शन नहीं था करियर के लिए क्या वो चीज़ बदली है अब हम दोहजार तेश में हमी वो दोहजार बारा तेरा आते आते बदला जब सोशल मीडिया हमारे हाथ में आया मल्टी मीडिया मुबाइल हमार लेकिन बाद में खूब पैसे आते गए वो मुशारा और कवी सम्मेला ने शो की तरह होता गया इवेंट की तरह होता गया तो अच्छा हुआ मैं जब आया तो मुशायरों में बहुत कम पैसे थे कवी सम्मेलानों में तो फिर भी पैसा था थोड़ा सरकारी बहुत कम पैसे थे जहां आप वॉली बुट से बुला करके किसी एक सिंगर को या किसी एक निरत्यांगना को आप जो है वो 15-10 लाक रुपे दे रहे हैं वहीं कवी सम्मेलान का दस कवीयों का बजट भी जो है वो आप 2 लाक रुपे रख रहे हो तो आप अंदाज लगा सक लेकिन फिर भी पैसा कम था लेकिन हम लोगों के आने के बाद वो बढ़ा ठीक ठाक बढ़ा ठीक ठाक पैसे मिलने लगे जिन्दगी थोड़ी अच्छी हो गई बाकी शायरों के लिए भी अच्छा हुआ के हम लोग थोड़ा ग्लेमर लेके आए मुशायरों में तो उसका सब को मिला और सब थोड़ी थोड़ी दुआएं बट एक कम्लेन मेरी हर सरकार से है मतलब वो कॉंग्रेस हो ये बीजेपी हो ये कल्चर को ना बहुत था बढ़ावा नहीं मिलता है हम ये बाकी चीजों में इतने फस जाते हैं जो की जरूरी है I'm not saying कि वो जरूरी नहीं है लेकिन ये भी कहीं नहीं हमारा कल्चर भारते कल्चर के साथ साथ हमें समाज को भी थोड़ा सा इस चीज़ के लिए जागरूप करना पड़ेगा और जो समाज जो सरकार अपने कवियों शायरों साहिप्तिकारों कलमकारों और अलग-अलग विदाओं से जुड़ेवे आर् चाहिए और मुझे आद है कि अखिलेश यादो ने 2016 में मुझे उनकी सरकार ने मुझे यश्भारती एवाड दिया मैं यंग्यस था 29 साल की उम्रों में मुझे यश्भारती वाड मिला इस्टेट का लिट्रेशर का सबसे बड़ा एवाड बाना जाता है अलग-अलग क्षे ने उबन कर दिया तो मुझे कभी कि भी लगता है कि हमारे पास बहुत सारे ऐसे कामों के लिए सरकारों के पास पैसा है जो समाज पे कोई गहरा असर ने डालते हैं लेकिन उसी समाज का एक साहित्यकार या कलमकार या किसी भी विधा से जुड़ा हुआ आर्टिस्ट जो सम असर लोग शायरों से कभी हों से बहुत डरते हैं और अगर वो पॉलिटिक्स में आ जा जा तो काफी डेडली कॉम्बिनेशन है तो यह पॉलिटिक्स का जो रास्ता चूज किया है यह अचानक से कहां से आ गया और मतलब शुरुवात कैसे हुई मुझे याद है बहुत पह कभी लोग अकसर बहुत सारे कभी सीज को अधित करते थे कभी और शायर जो है वो समाज का आइना है और कोई नेता अगर रात भर कभी सम्मेलन मुशारा सुनते हुए बैठा रह गया तो उसके मजे भी खूब लेते थे उसके कटाक्ष भी करते थे टिपड़ियां भी करते आज तो हालत है कि आप चार बंक्ती पढ़ दो तो आपके खिलाप ले करके फायार खड़े हैं लोग मतलब बरदाश्ट खतम हो गई सरकारों की अपनी आलोचना सुनना बंद कर दिया सरकारों ये किसी भी स्वस्त समाज के लिए अच्छा नहीं स्वस्त लोकतंत्र के पता चला मुझे राज्स समा मेगी तो मेडिया के पता चला कि मैंने इस पर कोई कोशिश नहीं की मेरी लगता था कि ये दुनिया अपनी दुनिया教 reden पिर 2018 में राहुल गांदी जी से मुलाकात वी तो दो चार पांच मुलाकातों के बाद मुझे समझ आया कि वह अच्छे इंसान है और उन्होंने बातों बातों में कहा के अच्छे लोगों की जरूरत है आईए पॉलिटिक्स में आईए बस अच्छी लगी बात चला आया पॉलिटिक्स में आज आज आपके सामने में इठा प्लस अब आप एक राजनेता है उसके परस्पेक्टिव से दोनो दोनो नजरी होते हैं मैं दोहरजाद 21 से कॉंग्रेस पार्टी का माइनोरिटी डेपार्टमेंट हैट कर रहा हूं मैं देश बेर में गया और माइनोरिटी का मतलब देश में एक नरेटीव बना तिया गै कि माइनोरिटी का मतलब को भी बहुत कुछ दे रही है फिर बॉद्धों को भी बहुत कुछ दे रही है वो सरदारों को भी बहुत कुछ दे रही है लेकिन बीजेपी जो है दरसल बीजेपी पूरी राजनीती है उसका जो उसमें जो भावनात्मक राजनीती है उसके निशाने पर मुसल्मान नहीं हो तो उन्हें लगता है कि उनका जो ओट बैंक है वो सधता नहीं है चुकि उनके पास गिनाने के लिए काम नहीं है मैं विपक्ष में हूँ, मैं कॉंग्रेस का हूँ, इसलिए बात नहीं कह रहा हूँ के लिए कुछ है नहीं, तो मुसल्मान या फिर कोई भी माइनॉरिटी उनके निशाने पर है, क्रिश्चन उनके निशाने पर है सदान मंत्री जी केरला में जाकर के पादरियों के साथ मीटिंग करते हैं और उधर बिल्कूल बगल में करनाटक में, चुनावी टाइम में उनका विधाय कहता है कि क्रिश्चन के हाथ तोड़ देंगे, हम अगर इधर बढ़ेंगे तो तो ये जो राजनीती है भाजपा की, वो दरसल इस देश की माइनॉरिटी के लिए खतरनाक है और वो उनको हमेशा, वो ग्राउंड पे अपने वर्कर्स को मनबढ़ कर देते हैं, जो उनके आनुशांगिक संगठ हैं, मैं बड़ा हिंदी का शब्द इस्तिमाल कर रहा और जब वो मुसल्मानों को, या कृश्यंस को, या जैनियों को, बौध्धों को, सिक्खों के खलाब कैमपेंच चलाते हैं सोशल मीडिया पर, और पुर्धान मंत्री जी ऐसे ट्विटर हैंडल को फॉलो करते हैं, आप इस तरह के तमाम जो सोशल मीडिया अकाउंट हैं, आप उसमें देखेंगे, तो उसमें लिखा रहता है कि प्राउडली फॉलोड बाई प्राम मिनिस्टर, तो ये चीजे मनबढ करती हैं समाज के तपके को, मुझे लगता है कि अगर आप सबका साथ सबका विकास का नारा लगाते हैं, तो फिर इस नारे को खोखला मत रहने आप प्रधान मंत्री हैं, आप चत्ता में हैं, तो आपकी जिम्मेदारी बनती है, आप एक ड्यक्तिके प्रधान मंत्री हैं, इनके ऊपर कभी कुछ लिखा है, कुछ ऐसा जो मतलब कभी ऐसे पुब्लिश ने किया हो बड ने, मैं बड़ा बिवाक शायर रहा हूँ और बि सारे लोगों को कड़वा लगता है, लेकिन मुझे लगता है कि डॉक्टर का काम है अच्छी दवाई देना, अगर मरीज के लिए बहतर है, तो कड़वी दवाई पीने में हर्ज नहीं होना चाहिए, तो मेरी शायरी अगर थोड़ी कड़वी भी रही हो, तो मैंने सरकार को आइना दिखाया है, तो उस आइना दिखाने में बहुत सारे लोगों को बुरा भी लगता है, नाराज भी होते हैं, प्रेम भी किया जाता है कि आप तो पर्टिकुलर सत्ता विरोधी शायर है, लेकिन मेरा मानना है कि किसी भी कलम, कलम से जुड़ेवे किसी वी व्यक्तिका काम ही है अस्थाई रूप से सत्ता का भी पक्षोना, वो पत्रकार हो, वो शायर हो, वो लेखक हो, वो गत्तिलिक रहा हो, हां, वो हासिवेंगे में कोई बात कर रहा हो, उसका काम ही है सत्ता के खलाब सत्ता को आइना दिखाना, और सत्ता को भी चाहिए कि इन्हें इसे बर करते हैं तो इसका मतलब आप लोगतांत्रिक विवस्था में विश्वास नहीं रखते हैं या तो फिर परिवर्तन करिए परिवर्तन तो हो नहीं का है कहीं परिवर्तन कुछ दिख रहा है क्या महौल खराब ही किया उन्होंने परिवर्तन में परिवर्तन का मतलब अच्छा प पत्रकार हैं जो सच्ची ग्राउंड की रिपोर्टिंग करने की वज़ा से जिन्होंने मुकदमे जेले जो जेल गए आप देखें वो मिर्जापुर की उखटना याद होगी मिड़े मील के खिलाफ एक लोकल पत्रकार ने जिले में रिपोर्टिंग करता था खबर दिखा जी जेल गया और बाद में बचारे की कैंसर से मौत होगी सरकार ने कोई मदद नहीं की आपको याद होगा गुलाबो देवी जी से प्रश्न पूछ लिया भी रिसेंट कुछ महीने पहले उत्रप्रदेश की कैबिनेट फिनिस्टर हैं उनसे एक पत्रकार ने जो मतलब मैं यह क अपने घरों पर यूटूब चैनल चला रहें क्यों चला रहें इसलिए क्योंकि सरकारें अपने खिलाफ उटने वाली आवाजों को फसंद नहीं करती तो मेरा मानना है कि हमने हमारी मैं कॉंग्रेस में हूँ 2019 से राजनीती में हूँ लेकिन अगर मैं उससे पूर्व में भ देल नहीं भेजा अपनी आलोशना करने वालों को भी बरदाश्ट किया और ये एक सुस्त लोकतंद्र की जरूरत है वो कल को हम आएंगे तो हमारे उपर भी ये बात लागू होगी कल को आने वाला कोई और भी आया तो उस पर भी बात लागू होनी चाहिए और समाज की जि आइंड उसके बाद लोगोंने बीजेवी को चूज किया अब आप बोल रहे हैं कई और भी बोलते होंगे कई खुश भी हैं कई नाखुश हैं जो नाखुश हैं उनको कैसे लगता कि कॉंग्रेस स्लूशन है देखें कॉंग्रेस सॉलूशन बनती जा रही है आपको जो लो कुछ दिनों पहले हमाचल का रजल था हमने वहां महबत की दुकान खोली फिर हम करनाटक में हमने एक अच्छा सा शोरूम खोला है आगे मध्यप्रदेश है वहां अच्छा शोरूम खुलेगा 36 गड़े 36 गड़े वहां अल्रेड हमारा शोरूम चल रहा है उसका हम अच्छा में बात नहीं कर रहा हूं क्यों कि ये इंटर्व्यू उस तरह का नहीं है लेकिन ये सच है कि सोल्यूशन ऐसे ही बनता जाता है जब भारत जोड़ो यात्रा शुरू हुई थी तो देश में रहुल जी को लेकर के भाजपा ने जो प्रपेगंड़ा बनाया था व डेली एक 10-25 लाइन का एक आर्टिकल आता है कि राहुल तो ऐसे राहुल तो वैसे सोनिया जी ऐसी सोनिया जी वैसी कॉंग्रेस तो ये है कॉंग्रेस तो वह है लेकिन जब लोगों ने आपको कि सोशल मीडिया है मीडिया ने उन खबरों को कम दिखाया उसके बाद उस तो राजकुमार साहब अपने भाशनों में यही कहके संबोधित करते थे, याद होगा आपको, लेकिन लोगों ने देखा कि यार, वही राजकुमार, सडकों की धूल फाक रहा है, एक जूता, जूता भी नहीं बदल रहा है, एक टी-शर्ट, आप अंजाजा रगा सकते हैं, कि जहां प्रधानवंत्री, यह तो ब्रांडिंग के point of view थे, दस लाग का सूट पहनना कौन सी ब्रांडिंग है, दस लाग का सूट प्रधानवंत्री ने पहना न, मौबाटों की घड़ी पहनी न, चश्मा महंगा पहन रहे न, तो जिस देश में 80 करों लोग, पांच किलो प्राशन पे जिन्दगी गुजार रहे हैं, वहाँ प्रधानवंत्री अपनी महंगी ब्रैंडिंग क्यों कर रहा है, क्योंकि वो उद्योग पतियों के करीब दिखना चाहता है, लेकिन हमारा नेता गरीबों के करीब दिखना चाहता है, उसके दिल में गरीबों के लिए प और सरकार के खलाफ लोगों में घुसा था लेकिन मीडिया उस घुसे को कवर करता है ध्यान हटाता है आप सवाल पूछोगे कि गैस सिलिंडर जो है वो 400 रूपे का मिलता था UPA2 के दोरान साथे 1100 का कैसे मिलने लगा तो फिर स्मृति ईरानी जी एक प्रेस कॉंफेंस करके बताएंगी कि मैंने तो प्रियंका गाल जी को जो है ना नमाज पढ़ते पे देखा अब आप गैस सिलिंडर पे बात मत करो आप बात करो नमाज पे भाई आप ये ध्यान भटकाने की इंतहा है ना आपको याद होगा रविशंकर प्रसाद जी विजय गोयल जी स्मृति हिरानी जी भाजपा के तमाम बड़े बड़े में था प्याज की माला लटका के आलू की माला लटका के दिखे होंगे विजुल तो मौझूद है आपके पास आपके आर्काइब में रखे होंगे अब आज बताईए कि आज अगर आपको माला लटकाने के लिए प्याज खरीदनी हो तो आपकी जेब ढीली हो जाए खाने के लिए तो बड़ा मुश्किल काम है तो भाजपा ने वो दिल लाके रख दिये मुहबत भाई चारे के दिवाने दिन ही लोटा दो वो सस्ती डाल सबजी के सुहाने दिन ही लोटा दो यह अच्छे दिन तो अम्मानी अडानी को मुबार्ण को हमें आसा करो साहे पुराने दिन ही लोटा दो वो बहुत अच्छे थे हम उसके लिए हम उसको लाने के लिए संगर्श कर रहे हैं जहां उद्योग पती भी रहें लेकिन गरीब भी जिये पिछले तीन साल से चार साल से सरकार संसत में इस बात पी वहवाई करती है कि हम जो है कि 70 करून लोगों को कि पांच किलो राशन दे रहे कैते हैं यह टा-ची लनक कम क्यों नहीं हो रहा है कि आख से 13 साल पहले सी कौण को आप राशन दे रहे पिर दो साल पढноगी स citizen को राशन दे रहे फिर एक साल पहले बीस बार भी आपने पार्लिमेंट में का हैं असी करोन लोगों को राशन दे रहे यह अगड़ा कम करिये वो खुद कब से खरीदना चाले हुआ है उनको इस लाइक बनाईए अआप ने किसी को तो इतना बड़ा अमीर बना दिया कि वो दनिया के टॉप तैन में पहुछ जाए और आपने कि empire बना दिया कि व कई करोन लोगों को इतना घरीद बना दिया कि वो 5 राशन के लिए लाइन नगे वारू ऑप तो यह आपके पूरी एक काफी sensitive state माना जा रहा है Congress के लिए, काफी उथल उथल चल रहा है काफी time से. MP हमने एक upset देख लिया already, because Congress की सरकार form होई और फिर वापस BJP आगे और जो भी हुआ, मतलब वो सबको पता है, वो भी archive में है, आपको क्या लगता है, क्या इस बार नया होगा, क्या different होगा, क्या चीजे stable रहींगी इस बार के election में? अब पहले हम बात करते हैं, राजस्थान, आप हालिया दिनों में देखें, पिछले 6 महीने, आप ये पाएंगे, कि अशोग गहलोज जी के जो कुछ काम है, वो इतने शांदार, राइट टु हेल्थ का जो बिल है, वो इस देश में पहला स्टेट है, राजस्थान, जहां लागू हुआ, इस्तिती है कि आज लोग जहजेकार कर रहे हैं, सरकार की, कि आपको इलाज कराना है, प्रीचीरंजीवी योजना, इतनी शांदार योजना, गह सिलिंडर 500 रुपए का दे रही है सरकार, तो ये सारे जो काम है, हमारा काम हमें वापस ले आएगा, अब रही तो ये स्वस्त तरीके से लेखा जाए, इसमें भाजपा के लिए खुश होने के लिए क्या है, भाजपा का कौन सा चेहरा है, जो सरकार से सवाल पूछ पा रहा है, चलिए अगर किसी बात पर हमारा ही नेता हमारी सरकार से सवाल पूछ रहा है, तो ये तो, मैं तो किसी लो सरकार जिस दिन थोड़ी सी और सुबूतों के साथ हाई तो जेल चले जाएंगे नहीं मैं तो बोलों भाजपा को out of the scene रखते हैं अभी सिर्फ अगर इन दोनों की बीच में conversation करें कहीं नहीं conflict तो बनता ही है हम कहने ठीक है अगर conflict भी बनता है को लगता है कि मनमुटाव है तो दोनों में से कोई एक अगर आप यह सोचते हैं लेकिन तब भी Congress तो Congress तो है ना उसकी जड़ में तो Congress यह ना सरकार तो Congress की है अब विधायत पर जिसे आगे देखेंगे दोजार इसके तेईस के चुनाव में विधायक चाहेंगे वह आगे मठेका इसमें बहुत विपक्ष के लिए यानि कि वहां के विपक्ष के लिए बहुत खूश होने के लिए कुछ नहीं अब आये मद्यप्रदेश पिछले आप दो महीने का आप हालिया जिनो रहार नहीं कई बड़ेनेता करेंट। पूरी भाजपा वहां पे तीन भाजपा है एक शिवराज भाजपा एक महराज भाजपा नाराज भाजपा करेंगें उसके घर में मतब कयामत मची हुए है कि हमारे हम कोई मस्ला नहीं हमारे हां दिख बीज़ जी और कमलाज जी दो बड़े नेता हैं और विजय जी हर मंच पर कहते हैं कि कमलाज जी मुख्यमंत्री होंगे तो वहां कोई मसला ही नहीं है तो हम और एक बड़ी बाद तीन राज्य जहां भाजपा ने लोक तंद्र को लूट के सब्सक्रार बनाई मद्यप्रदेश, करनाटक और महरास्ट्रा ये तीन प्रमुक राज करनाटक के रिजल्ट आपके सामने है मद्यप्रदेश का कुछ दिन बाद सामने हुआ और इन दोनों से ज़्यादा खतरनाक रिजल महरास्ट्रा गाउब मैं महारास्टा से सांसद हूँ इसलिए मैं वहाँ की जमीन की नबज आपको बता रहा हूँ जनता में बहुत गुस्ता है जिस तरह से शियुसेना को तोड़ा इन्होंने महाविकास अगारी की शांदार सरकार जिसने कोरोना के दौरान बहुत शांदार काम किया था उस सरकार को गिरा दिया गया कोविट के दौरान जिस तरह सरकार को तोड़ने जोड़ने की कोशेशें भाजपा करती रही उस सबसे जनता में बहुत नाराज किया लोगों को बुरा लगता होगा ना अगर आप अपने आपको राजनेता अलग करते हैं और आप एक कौमनमेन ले आपने किसी को वोट किया और आपने उसको सरकार भी मनवाई और कुस दिनों बाद वो चला जाए दिल से बुरा तो लगता है बिल्कुल बुरा लगता है भाई इस देश आप बुरा लगने वाली देखे हमें एक सामान ने बात करेंगे इस देश का ग्री मंत्री चुनावी भाषन में खड़ा होके कहता है कि करनाटक में भाजपा की सरकार नहीं आई तो दंगे होंगे और उधर मनीपुर में भाजपा नहीं थे आपकी बात पहुंचने का पहले यह था कि अख़बारों में छपा तो छपा नहीं छपा रास्टी मीडिया में आया नहीं आया अब तो यह ना कि सोशल मीडिया आपकी एक मतला आपके दौरा नॉमिनेट की गई एक पूर्व सांसत मेरी कौम जी उन्होंने वीड मैं फिर आके ही कहूँगा कि लोगतंतर के चौते हस्तंत की जिम्मेदारी है कि मजबूर करिये इसी देश ने ये भी देखा है कि प्याज पर सरकारें गिरी हैं प्याज की महंगाई पर पेट्रोल डीजल की महंगाई पर सरकारें उथल पुतल हो गई हैं बरस्टाचार के खिलाब सरकारें उथल पुतल हुई ना अन्ना जी बैठे जंतर मन्दारी है